Hello everyone and welcome to Unacademy JEE YouTube channel. I am Jayant Nagda, your JEE coach. और बच्चों आज के इस लेक्चर में हम लोग wave optics स्टार्ट करने वाले हैं। wave optics में सबसे पहली चीज़ जो हमें समझने की ज़रूरत है ताकि हम आगे के टॉपिक समझ सकें वो है wavefront. तो जी हाँ, wavefront से रिलेटेड ये लेक्चर होने वाला है, लेक्चर वन ऑफ wave optics. सारी चीज़ें बेसिक होगी, बहुत अमेजिंग भी होगी। तो यहाँ से आप लोग सारे लेक्चर्स की सीरीज़ को फॉलो करते रहें, इस चैनल पर रेगुलर रहें। कंसिस्टेंसी इज़ द की बच्चा, ताकि आप लोग अपने एग्जाम्स में जो भी आपका बोर्ड एग्जाम है या कॉम्पिटिटिव एग्जाम टारगेट है उसमें बेहतरीन नंबर हासिल कर सके। अपने चैनल पे सारे बच्चे जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स की इलेवन ट्वेल्थ की कंटेंट चाहते हैं, एब्सोल्युटली फ्रीली अवेलेबल है। तो मेक श्योर आप सब्सक्राइब्ड हैं, मेक श्योर आप ये सारा content absolutely free of cost देख रहे हैं, तो कुछ contribute back to the society भी करें by sharing and liking each and every lecture. यहाँ पे एक छोटा सा शेयर बटन है बच्चों, तो हैश टैग jee live daily से शेयर करें। जब भी आप शेयर करते हैं, एक अपनी रेवोल्यूशन का हैश टैग है, hash tag JEE live daily use करके अगर शेयर करेंगे then will be able to find out कि कौन से बच्चे हैं जो कि हमारे इस इनिशिएटिव को सपोर्ट करते हैं। And we feel very motivated, very nice whenever we see one particular like, one particular comment या आपका कोई शेयर हम सोशल मीडिया पे देखते हैं। बच्चों अपने चैनल पे सारे lectures absolutely free of cost available है। एक लिंक पे हमने लगा दिया उसको, live daily dot M E slash J E. इस लिंक को आप लोग यू आर एल बॉक्स में एंटर करेंगे, है ना, एंटर करेंगे, टाइप करके एंटर करेंगे तो आपको सारे लेक्चर्स एक ही जगह पे मिल जाएंगे। The link is live daily dot M E slash J E. तो इसको आप लोग बुक मार्क कर लें और रेगुलरली विजिट करें, आपको सारे इलेवन ट्वेल्थ के टॉपिक्स के सारे लेक्चर्स, सारे नोट्स एक ही जगह पे मिल जाते हैं। ठीक है, उस तरह से हम लोग अपनी, अ, कोई भी प्रिपरेशन चालू कर सकते हैं। उसके अलावा अपने जो भी नए इनिशिएटिव्स हम लॉन्च करते हैं इस चैनल पे, नई सीरीज़ लॉन्च करते हैं, उसकी इन्फॉर्मेशन, सारे लेक्चर्स का शेड्यूल, सारे का सारा नोट्स हम लोग डेली टेलीग्राम पे अपडेट करते हैं। तो टेलीग्राम ऐप पे आप लोग Unacademy JEE सर्च करके इस ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, उससे आपको सारे के सारे लेक्चर्स और सारे के सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे। साथ साथ बच्चों आपको डिस्क्रिप्शन में एक अनअकैडमी की प्रोफाइल का लिंक दिया हुआ है, जहाँ पे हमने ऑलरेडी बहुत सारे इलेवेंथ और ट्वेल्थ के टॉपिक्स का वन शॉट रिवीजन कर लिया है, तो उसे मिस आउट ना करें। डिस्क्रिप्शन में अनअकैडमी की जो प्रोफाइल लिंक है और साथ में ये एक और लिंक है जो कि आपकी लाइफ को चेंज करेगी बच्चों, क्योंकि सारे के सारे one shot revisions, lightning revisions, only theory revisions, theory plus practice या ओनली प्रैक्टिस रिविजन्स आपको मेरी अनअकैडमी की प्रोफाइल पे मिल जाएंगे। तो ये आपको एक बहुत ही, अ, अनबिलीवेबल लेवल पे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में मार्क्स दिलाने के लिए बहुत सफिशिएंट है, मोर देन इनफ है। आप लोग को बता दूं कि यहाँ पे हम लोग बहुत सारे इंटरेक्टिव सेशंस बातचीत के लिए, गाइडेंस के लिए करते हैं, तो वो हम एक स्पेशल क्लास में करते हैं, वो अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे होती है, इस यूट्यूब चैनल पे तो होती है, बट थोड़ी सी इंटरेक्टिवनेस आपको अनअकैडमी की क्लासेस में दिखेगी। वहाँ पे हम regularly doubt solving and poll bound practice भी करते हैं। तो this is the class environment which is training students from the past three years on Unacademy subscription, और उसकी वजह से बच्चे बहुत अच्छा अपने रिजल्ट्स ला पा रहे हैं। हमारे पहले ही बैच अभी जस्ट रिजल्ट दिया है, तो आपको मालूम होगा कि कैसे हंड्रेड परसेंटाइल और ऑल इंडिया रैंक वन भी अनअकैडमी के स्टूडेंट्स अब ला रहे हैं, राइट। तो ये सारी चीज़ें कैसे पॉसिबल है? With the best of the educators and best of the technology. एक बहुत ही बहुत ही अमेजिंग सा मिक्स होता है बच्चों, जहाँ पे हम लोग अपने ऑलरेडी जो लेक्चर्स यहाँ पे यूट्यूब पे करते हैं उसको स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में बैच की फॉर्म में कंडक्ट करते हैं। तो आपके बहुत सारे इलेवेंथ और ट्वेल्थ और ड्रॉपर्स के बैचेस रेगुलरली चलते रहते हैं, उनका आप पार्ट बन सकते हैं। अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन की बेहतरीन बात यह है कि आपको कोई भी बैच में कितना भी समय तक पढ़ने में कोई भी रोकेगा नहीं। यहाँ पे सिर्फ एक बैच नहीं बच्चों, आपको मल्टीपल बैचेस में क्या चल रहा है वो जानने की और उनकी क्लासेस अटेंड करने की पूरी छूट है। साथ साथ आपको ऐसे ऑथर्स, ऐसे टीचर्स जो कि आपने कभी सोचे नहीं होंगे, जैसे आप अगर किसी छोटे होम टाउन में रहते हैं, छोटा गांव में रहते हैं, तो आपको कोटा के एजुकेटर्स, वो ऑथर्स जिनकी बुक्स आप ऑलरेडी पढ़ते हैं, राइट, बहुत सारे ऐसे पब्लिकेशंस के बुक्स आप ऑलरेडी पढ़ते हैं JEE की तैयारी के लिए, उनके ऑथर्स यहाँ पढ़ाते हैं, वो है Unacademy subscription. Unacademy subscription obviously एक पेड प्लेटफॉर्म है। अपनी इस यूट्यूब ऑफरिंग और जो आपकी स्पेशल क्लासेस है वो एब्सोल्यूट फ्री है, बट आपको एक minimum price rupees seventy per day से स्टार्ट होने वाले कुछ प्लान्स हैं बच्चों, बता दूं यहाँ पे rupees sixty five per day, seventy per day, इस तरह के आपके वन ईयर, टू ईयर या टू पॉइंट फाइव ईयर के प्लान्स अवेलेबल है, जिन्हें आप मैक्सिमम डिस्काउंट से ले सकते हैं यूजिंग द कोड जयंत। ठीक है, तो आप अपनी E M I payment option या क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड पे जिस तरह से पेमेंट आप करना चाहते हैं और जयंत कोड के साथ मैक्सिमम डिस्काउंट से सारे के सारे कोर्सेज जो कि अनअकैडमी के सारे एजुकेटर्स ने किए हैं। Just think about this, this is marvellous. आपके अनअकैडमी में बहुत सारे एजुकेटर्स हैं जिनके सारे कोर्सेज आप एक्सेस कर पाएंगे जो पहले हो चुके हैं और जो अपकमिंग कोर्सेज हैं, तो अपकमिंग कोर्सेज में आपको इंटरेक्शन करने को मिलेगा, डाउट्स पूछने को मिलेगा एंड बहुत सारा पीडीएफ मटेरियल, बहुत सारा आइकॉनिक में आपको प्रिंटेड मटेरियल एंड बहुत सारी test series. This is more than enough, more than sufficient, not just for JEE Main and advance. अपने बहुत सारे स्टूडेंट्स के वी पी वाई ओलंपियाड भी रेगुलरली क्रैक करते हैं। तो ये आपका एक छोटा सा इंट्रोडक्शन हुआ अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पे कौन से बैचेस आने वाले हैं उनकी इन्फॉर्मेशन मैं एंड ऑफ द वीडियो में ज़रूर दूंगा। बच्चों आज का ये जो टॉपिक है वो ऑप्टिक्स की श्रेणी में आता है। ऑप्टिक्स एक बड़ा सा टॉपिक है जिसके दो पार्ट्स हमने ऑलरेडी बोल रखे हैं कि हम डिस्कस करते हैं। और optics is basically the study and understanding of light. Light की कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, लाइट की कुछ स्टडीज होती हैं, उन सबको हम एक ऑप्टिक्स नाम की कैटेगरी में पढ़ते हैं। हमने इसका एक पार्ट रे ऑप्टिक्स ऑलरेडी पढ़ा है, आज हम दूसरे पार्ट की शुरुआत करने वाले हैं। तो बच्चों याद करो, रे ऑप्टिक्स या ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स वाला जो पार्ट है उसमें हम बेसिकली क्या समझते हैं कि कैसे लाइट का रिफ्रैक्शन होता है, रिफ्लेक्शन होता है। दो फिनोमिनन वहां पे हम डिस्कस करते हैं। रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट से हम स्टार्ट करते हैं, मिरर और वो सारे केसेस, और सेम मीडियम में रिफ्लेक्शन के अलावा डिफरेंट मीडियम में रिफ्रैक्शन के केसेस भी हमने पढ़े हुए हैं। उसके अलावा आज जो हमें पढ़ना है, जो स्टार्ट करना है, वो टॉपिक है wave optics. तो wave optics को हम फिजिकल ऑप्टिक्स भी कहते हैं। कई बार कई बुक्स में आपको ये हो सकता है फिजिकल ऑप्टिक्स के नाम से भी हो, but most popular is wave optics. इसमें हम क्या नया पढ़ने वाले हैं, तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जैसे कि रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन तो है ही है, रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन तो हम पढ़ने ही वाले, साथ साथ आपको interference experiment, diffraction, in fact polarisation तक की सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपको ये एक नया कंसेप्ट है, wavefront का कंसेप्ट है, उससे समझाया जाएगा। तो इसलिए हम लेक्चर्स की शुरुआत अपने wavefront के कंसेप्ट को समझ के करते हैं। तो ये जो डायग्राम आपको दिख रहा है ये भी आपको एक दो लेक्चर में ही समझ में आ जाएगा। This is representing two wave fronts बच्चों। एक तो इंसिडेंट wavefront है, उसके बाद एक wavefront आपका रिफ्लेक्टेड है और एक wavefront आपका रिफ्रैक्टेड है। तो इन चीज़ों को हम समझेंगे wavefront की बेसिक अंडरस्टैंडिंग से। Also the story actually starts with confusion कि लाइट एक वेव फिनोमिनन है या पार्टिकल फिनोमिनन है। यहाँ पे लाइट के डुअल बिहेवियर की भी बात होगी। बच्चों लाइट का एक पार्टिकल नेचर होता है, इसको शुरुआती स्टडीज, शुरुआती थ्योरीज ने बहुत बहुत ज़्यादा अच्छे से सपोर्ट भी किया था, particle nature of light. In fact सबसे पहले न्यूटन ने प्रपोज भी किया था, उसके पहले भी बहुत सारे साइंटिस्ट थे, बट न्यूटन ने एक फॉर्मली बुक लिख के, ऑप्टिक्स उस बुक का नाम थे, और उसमें उन्होंने ये बताया कि लाइट को आप कंसिडर कर सकते हो as something made up of tiny particles. ठीक है, उन पार्टिकल्स को उन्होंने कॉर्पुसेल्स बोला। वहां पे एक कॉर्पस्कुलर थ्योरी ऑफ लाइट भी हमने जो डिस्कस किया था रे ऑप्टिक्स की शुरुआत में। तो corpuscular theory of light says that light is made up of tiny particles. इन्हीं टाइनी पार्टिकल्स को कॉर्पसल्स बोला गया, और क्योंकि ये पार्टिकल्स किसी भी लाइट सोर्स से जब भी स्टार्ट करेंगे they will travel in a straight line, यानी कि एक रेक्टिलिनियर पाथ को वो फॉलो करेंगे, स्ट्रेट लाइन पाथ को वो फॉलो करेंगे, और इस तरह से उनकी शेडो बनेगी, उनकी रिफ्लेक्शन होगी, उनकी रिफ्रैक्शन होगी। तो ये न्यूटन ने दिया था कंसेप्ट, और न्यूटन कितना पॉपुलर है हमें मालूम है। लेकिन यहाँ पे एक और कंसेप्ट हाइगन्स ने दिया था, which is the wave nature of light. Light is a wave consider करके उन्होंने इस तरह की एक थ्योरी दी थी। और वही बात है कि बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स यहाँ पे आप हम डिस्कस भी करेंगे कि कैसे दोनों एक्चुअली ट्रू है, है ना, किस हद तक ट्रू है। दोनों कहीं ना कहीं लाइट, अ, वेव की तरह भी बिहेव करेगा और पार्टिकल की तरह भी बिहेव करेगा बहुत सारी सिचुएशंस में। ऑलराइट, तो लाइट कभी वेव है कभी पार्टिकल है, आपको इस पर्टिकुलर एनिमेशन में समझ में भी आ रहा होगा, दिखाई भी दे रहा होगा। So this is what the interesting fact is. As I said, consider the light being made up of tiny particles, और इन्हीं टाइनी पार्टिकल्स का जब एक लाइट सोर्स से आगाज हो जाता है, स्टार्ट हो जाते हैं, तो ये एक पर्टिकुलर स्ट्रेट लाइन पाथ को फॉलो करते हैं। और अगर सामने कोई ऑब्स्टिकल आ गया तो शेडोज बन जाती है, अदरवाइज वो, अ, इन्फिनिटी तक जाते हैं, लाइट की स्पीड से जाते हैं। अच्छा, ये जो टाइनी कॉर्पुसल्स हैं आज की डेट में डेफिनेटली हम इन्हें फोटॉन्स के नाम से बेटर जानते हैं ना। We know the concept of photons now. अगर हमने एक फॉर्मल, अ, अंडरस्टैंडिंग अभी तक नहीं ली, हम मॉडर्न फिजिक्स में पहली बार फोटॉन्स की अंडरस्टैंडिंग लेते हैं, बट फिर भी अपने सिलेबस में कहीं ना कहीं फोटॉन्स वर्ड का मेंशन आता है। वो जो टाइनी पार्टिकल्स थे जो कि न्यूटन ने बताए थे, उन्हें हम आज की डेट में फोटॉन्स बोलते हैं। And they are not acted upon, they are not acted upon by any of the external forces. यहाँ पे जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, जब कभी मैग्नेटिक फील्ड होता है, तो ये फोटॉन्स उनसे अनअफेक्टेड रहते हैं, ये भी अपने को पता है। तो इस तरह से कहीं ना कहीं ये जो कॉर्पसकुलर थ्योरी है कि एक स्ट्रेट लाइन में पार्टिकल्स मूव करेंगे, ट्रू तो बनती है, बट साथ-साथ हमें ये भी देखना है कि कैसे बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स हैं जो कि ये एक्सप्लेन कर पाते हैं, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स हैं जो कि ये टाइनी कॉर्पसल्स एक्सप्लेन नहीं भी कर पाते हैं। बच्चों यहाँ पे देखना, रिफ्लेक्शन का फिनोमेना जैसे न्यूटन ने एक्सप्लेन किया था, जैसे न्यूटन ने बहुत सारी मैकेनिक्स की चीज़ें एक्सप्लेन करी है, वैसे ही एग्जैक्टली उन्होंने रिफ्लेक्शन का लॉ, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन भी एक्सप्लेन किया कि जब भी आपके पास इस तरह का एक छोटा सा पार्टिकल एक सरफेस पे इंसिडेंट होता है, उस सरफेस पे जिस पॉइंट पे वो इंसिडेंट्स हो रहा है, उससे अगर उसका एंगल ऑफ इंसिडेंस और angle of refraction, angle of incidence and angle of reflection अगर हम मेजर करें तो ये दोनों एंगल्स इक्वल होंगे। Now this is exactly like how it is in case of elastic collisions. Mechanics में आपने सेंटर ऑफ मास के जस्ट बाद में कोलिजन का एक कंसेप्ट जरूर पढ़ा होगा। उस कोलिजन में एक टर्म होती है इलास्टिक कोलिजन, और इलास्टिक कोलिजन में क्या होता है, ये एंगल और ये एंगल बिल्कुल सेम होता है। न्यूटन ने तो अपना बहुत ही इजी सा एक अंडरस्टैंडिंग कि छोटे-छोटे पार्टिकल्स जब किसी भी सरफेस पे इंसिडेंट होंगे, वो एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन सेम बनाएँगे, ये बोला। एंड उसकी एनालॉजी उन्होंने दे दी कि किस तरह से जब इलास्टिक कोलिजन में इस तरह के पार्टिकल्स मूव करते हैं वैसा ही ये कोलिजन हो रहा है। तो कई लोगों ने इस चीज़ को बिल्कुल मान लिया कि हाँ भाई बिल्कुल ऐसा होता है इलास्टिक कोलिजन में, और न्यूटन जो कह रहे हैं वो सही कह रहे हैं। तो न्यूटन की देखना और कुछ अंडरस्टैंडिंग जो कि उन्होंने बुक में पब्लिश करी वो भी कैसे मेल खाती है अपनी रियल लाइफ अंडरस्टैंडिंग से। In the case of refraction ना, एक तो रिफ्लेक्शन का केस उन्होंने एक्सप्लेन किया, एक रिफ्रैक्शन उन्होंने कैसे एक्सप्लेन किया अपने को पता है ना रिफ्रैक्शन क्या होता है। Light ray moving from rarer to denser medium, ये डेंसर मीडियम में जैसे ही डेंस मीडियम में जैसे इंसिडेंट करेगा फ्रॉम द रेयरर मीडियम, हमें क्या पता है light ray will bend towards the normal, है ना। तो लाइट रे जब बेंड हो जाती है किसी नए मीडियम में एंटर करते वक्त, उस फिनोमिनन को न्यूटन ने ऐसे एक्सप्लेन किया। You can think of these particles of denser medium, यहाँ पे जो डेंसर मीडियम के कुछ पार्टिकल्स होंगे, they are kind of attracting these light particles. Light के कॉर्पुसेल्स को वो किसी तरह का एक इंटरेक्शन दे रहे हैं, अट्रैक्शन दे रहे हैं, जिसकी वजह से लाइट जो है इस नए मीडियम में आके बेंड हो जाती है, ऐसा कहना था श्रीमान न्यूटन का। और क्योंकि उस समय पे जब भी न्यूटन ने कोई नई थ्योरी दी है या नए लॉज दिए हैं, वो ऑलरेडी इतने ज़्यादा पब्लिकेशंस कर चुके थे, उनका इतना बड़ा नाम था। आई थिंक इतने बड़े नाम को चुनौती देना, साथ में उनकी पॉपुलैरिटी भी बहुत थी, काफ़ी काफ़ी डिफिकल्ट था। तो उन्होंने जो भी कह दिया, जो भी इनफैक्ट उनकी समझ में आ गया, उन्होंने कह दिया और उस चीज़ को मान भी लिया गया। तो एक पॉपुलर ओपिनियन ये हो गई कि yes, Newton can explain reflection also like elastic collisions and refraction also as if there is some interaction between light particles and medium particles. आज तक ये जो अट्रैक्शन है, जो inter interaction of light particles यानी कि फोटॉन्स का जो इंटरेक्शन है विथ मटेरियल मीडियम, वो एक तरह से बताया नहीं गया है, समझ में नहीं आया है साइंटिस्ट को इवन टिल डेट। बट क्योंकि न्यूटन ने उस समय पे ये सोचा तो उस चीज़ को लोगों ने काफ़ी हद तक मान लिया है। और उसके बाद भी देखना बच्चों, बहुत सारे साइंटिस्ट की ओपिनियन है। ये आइजैक न्यूटन का बर्थ ईयर और डेथ ईयर है। उसके पहले इनफैक्ट यहाँ पे क्रिस्टियान हाइगन्स, आप देख रहे हैं क्रिस्टियान हाइगन्स, इन्होंने भी एक कंसेप्ट रखा था। He is somebody who is born before Newton, you can see इसकी और इसकी डेट ऑफ बर्थ में Huygens is actually somebody who is born before Newton, and उन्होंने ये कंसेप्ट रखा कि लाइट एक्चुअली एक वेव फिनोमिनन है। आप समझ रहे हो, उस समय जब पार्टिकल नेचर न्यूटन ने प्रपोज कर दिया, उस समय एक थ्योरी हाइगन ने 1678 में प्रपोज करी थी in the book known as treatise on light, है ना, ट्रीटीज ऑन लाइट। उन्होंने ये एक थ्योरी प्रपोज करी है कि light is actually a wave phenomenon, कि लाइट पार्टिकल नेचर नहीं है, लाइट एक वेव फिनोमिनन है और वो वेव फिनोमिनन की वेवलेंथ एक्चुअली डिसाइड करती है। वेवलेंथ जो होती है ना हाईएस्ट से हाईएस्ट पॉइंट के बीच में, वो लैम्डा डिसाइड करता है कि इसका कौन सा पार्टिकल नेचर है या वेव नेचर है, कौन सा नेचर इसमें ज़्यादा, you know, ज़्यादा, ज़्यादा अच्छे से इम्पैक्ट कर पाएगा। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो छोटी वेवलेंथ है, ठीक है, इससे भी और छोटी वेवलेंथ अगर हम बनाएं ना, जस्ट इमेजिन कि लाइट की जो एक्चुअल वेवलेंथ है जो कि नैनोमीटर्स में आज की डेट में तो हमें पता है, उसे अगर हम प्लॉट करें, अगर इस स्क्रीन पे हम उसको प्लॉट करेंगे तो नैनोमीटर की वेवलेंथ मैक्सिमा से मैक्सिमा अगर इतना छोटा सा गैप है तो वो बहुत दूर से देखने पे तो स्ट्रेट लाइन की तरह ही दिखेगा हमें। बहुत दूर से अगर इसको हम देखेंगे, इनफैक्ट इस वेवलेंथ को भी देखेंगे, बहुत दूर से देखने पे this will almost look like a straight line. और वो स्ट्रेट लाइन का जो हमें एक परसेप्शन आता है कि भाई light is moving in a straight line, वो इसी वजह से आता है, इसी वजह से आता है because the wavelength of light is much smaller than the dimensions of the obstacle in its path. Alright, तो इस तरह से जब उन्हें क्वेश्चन किया गया, सबसे पहले उन्होंने वेव थ्योरी प्रपोज किया और हाइगन्स को क्वेश्चन किया गया कि आप कैसे ये बोल सकते हैं कि वेव है जबकि स्ट्रेट लाइन में मूव करती है, something moving in a straight line कैसे वेव हो सकती है? Up and down, up and down, इस तरह का मैक्सिमा मिनिमा पैटर्न तो होना चाहिए। उनका ये रिप्लाई था कि क्योंकि उसकी वेवलेंथ इतनी ज़्यादा छोटी है, तो छोटी वेवलेंथ की वेव को आप प्लॉट करेंगे तो वो ऑलमोस्ट स्ट्रेट लाइन की तरह बिहेवियर देगी। तो he was putting up arguments in this book also, otherwise also, but उनके जो आर्ग्यूमेंट्स थे वो इतने लोगों को भाए नहीं उस पॉइंट पे। इनफैक्ट हाइगन्स का जो कंट्रीब्यूशन था till his death, even after hundred years of his death, एक तरह से अनरिकग्नाइज्ड गया बच्चों, ठीक है। तो न्यूटन का जो प्रभाव था, न्यूटन का जो इफेक्ट था, उनकी जो भी थ्योरीज थी उस समय के 200 साल तक भी मान ली गई एक तरह से। और हाइगन्स की ये थ्योरी कहीं ना कहीं पब्लिश थी, बट लोगों ने लेटर इनफैक्ट 100 ईयर्स के बाद रियलाइज़ किया कि एक्चुअली जो वो चीज़ कह रहे हैं वो सही है, एक्चुअली जो हाइगन्स ने थ्योरी रखी है वो, अ, सही है। और ये सबसे पहले रियलाइज हुआ लोगों को when there was an interference experiment. Interference experiment is that key moment जहां पे 1801 में लोगों ने ये आभास हुआ कि एक्चुअली लाइट एक वेव फिनोमिनन है। तो इसको, इसको एक्सपेरिमेंट को किया था थॉमस यंग ने। Thomas Young is coming almost 100 years after these guys, right. उसके बाद उन्होंने जो एक्सपेरिमेंट किया है 1801 में, वो एक्सपेरिमेंट थोड़ा सा हम यहाँ पे समझ सकते हैं। दो सोर्सेज ऑफ लाइट यहाँ पे एस वन और एस टू होने चाहिए, दो कोहिरेंट सोर्सेज ऑफ लाइट होने चाहिए, और उनका जो इंटरफेरेंस होगा, उनका जो इस तरह से एक पैटर्न बनेगा। यहाँ पे एक स्क्रीन रखी हुई है, लाइट सोर्सेज के सामने अगर स्क्रीन रखी हुई है तो स्लिट 1 और स्लिट 2 की वजह से कैसे पैटर्न बनता है बच्चों, कहीं पे डार्क बनता है, आप देख रहे हो ब्लैक स्पॉट्स, ये सारे क्या है डार्क स्पॉट, और कहीं पे ब्राइट बनता है। तो ब्राइट बनना तो समझ में आता है, सामने लाइट सोर्सेज लगा रखे हैं वो भी दो, लेकिन उन दोनों की वजह से कुछ points on the screen dark है, लाइट प्लस लाइट डार्कनेस बन रही है। तो ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फिनोमिनन होता है जो कि साउंड वेव्स में भी होता है और इसे इंटरफेरेंस बोलते हैं। तो ये एक्सपेरिमेंट सबसे पहले अपने को क्लू देता है कि in fact light can be a wave phenomenon. तो ये आपको इंटरफेरेंस एक्सपेरिमेंट डिटेल में पढ़ना है, इस पूरे wave optics की जान है ये। Y D S C Young's double slit experiment बोलते हैं हम। तो ये थॉमस यंग का एक्सपेरिमेंट है और ये हम पढ़ते हैं डेफिनेटली बहुत डिटेल में, बट मैं आपको एक ऊपर ऊपर से आइडिया दे रहा हूँ कि कैसे light from two sources of Two sources produce a maxima and minima, dark and bright भी प्रोड्यूस करेगा, बट वो डार्क स्पॉट प्रोड्यूस कर रहा है, ये वेव फिनोमिनन का प्रमाण है। इनफैक्ट जब इस एक्सपेरिमेंट को आप ऐसे करके देखेंगे, इनफैक्ट आईआईटी के फर्स्ट ईयर में, किसी भी इंजीनियरिंग के फर्स्ट ईयर में आपको यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट करके दिखाया जाता है। उसमें आपको रीडिंग्स लेनी होती है, जैसे इलेवन ट्वेल्थ में आपके बहुत सारे स्टूडेंट्स प्रैक्टिकल्स करते हैं, तो कॉलेजेस में भी इस तरह के आप प्रैक्टिकल्स करते हैं। और यस बच्चों, ये एक स्लिट और ये दो स्लिट, स्लिट मतलब आपने इस तरह के कार्डबोर्ड में दो ओपनिंग्स बना दी हैं स्लिट, और उसकी वजह से देखना स्क्रीन पे सामने जो पैटर्न बन रहा है दैट इज ब्राइट, फिर डार्क, फिर ब्राइट, है ना। ब्राइट हर जगह नहीं है, पूरा ब्राइट यूनिफॉर्म नहीं है। इनफैक्ट आप एक्सपेक्ट करोगे कि बीच वाले एरिया ज़्यादा ब्राइट हो, बाकी सारी थोड़ी सी फेडेड हो जाए, ऐसा भी नहीं है। इनफैक्ट बीच में थोड़े थोड़े डार्क स्पॉट्स आ रहे हैं। तो this is the interference experiment happened in 1801। और सबसे पहले लोगों को यहाँ पे लगा कि लाइट सच में एक वेव फिनोमिनन हो भी सकता है। और अगर लाइट पार्टिकल फिनोमिनन होता, तो अगर लाइट का स्ट्रीम एक पार्टिकल से कंसिस्टेंट होता, कंसिस्टिंग पार्टिकल्स जो भी हैं वो स्लिट के थ्रू कैसा पैटर्न बनाएंगे? आपको क्या लगता है अगर बहुत सारे पार्टिकल्स को इस तरफ से भेज दिया और इन दोनों स्लिट के थ्रू जब वो पार्टिकल्स मूव करेंगे तो इस तरह की और इस तरह की दो ही ब्राइट फ्रिंजेस बननी चाहिए, दो ही bright lines on the screen बननी चाहिए। If you consider the light as a stream of particles like how Newton proposed it, like बहुत सारे लोग जो उस समय इस चीज़ को मानते थे, तो पैटर्न यहाँ पे अलग सा बनता है, तब जाके पैटर्न आपका दो इस तरह की लाइंस बनना चाहिए, राइट। दिख रहा है अपने को, ऑब्वियस सी बात है। अगर इस तरह से बहुत सारी गेंद फेंकेंगे तो वो किस रीजन में आके लगेगी स्क्रीन पे, यहाँ पे और यहीं पे लग सकती है। लेकिन in reality we know that when we conduct the experiment किस तरह का लाइन बन रहा है, यहाँ और यहाँ तो बन ही रहा है बच्चों, लेकिन यहाँ भी बन रहा है, यहाँ भी बन रहा है, एंड ऑफ द स्क्रीन पे भी बन रहा है, मतलब स्क्रीन के हर पॉइंट पे लाइट रीच कर रही है। और इंपॉर्टेंट बात क्या है कि दो ब्राइट के बीच में, दो ब्राइट के बीच में darkness, absolute darkness, complete darkness भी अवेलेबल है। तो ये एक लाइट का वेव नेचर बताने वाला एक्सपेरिमेंट है। मतलब इस पॉइंट तक जो हम पार्टिकल नेचर समझते थे, अब वेव नेचर, अ, साबित हो गया है एक्सपेरिमेंट के थ्रू, अगर प्रूव हो गया है तो एक तरह से यंग के इस एक्सपेरिमेंट ने डिस्प्रूव कर दिया न्यूटन की कॉर्पुसेलर थ्योरी को, है ना। आप कोई भी चीज़ को शुरुआत में थ्योरी बोलते हैं, किसी भी साइंटिस्ट का कोई भी आइडिया होता है उसको शुरुआत में क्या बोला जाता है, it's a theory of relativity for example. किसी पॉइंट पे अगर वो प्रूव हो जाता है then that happens to be a law. तो जिस तरह से न्यूटन ने अपना एक थ्योरी दिया लेकिन वो बाद में जाके डिस्प्रूव हो गया है, तो उसे अब हम लॉ नहीं कह सकते हैं। जैसे लॉ ऑफ, अ, रिफ्लेक्शन है जो कि न्यूटन ने ही बताया है, लॉ ऑफ आपके जो हम first law of Newton, second law of motion है ना, इस तरह से करते हैं, वो सारे भी लॉज है। बट यहाँ पे क्या हो गया है, यहाँ पे यंग के इस एक्सपेरिमेंट ने जो आपका एक्सपेक्टेड बिहेवियर है, दोनों जगह पे ही बस लगनी चाहिए लाइट, ऐसा नहीं है हर जगह पे लाइट पहुँच रही है स्क्रीन पे, उसको डिस्प्रूव कर दिया है। मतलब पार्टिकल नेचर को तो डिस्प्रूव कर दिया है। और यस, लाइट को हम अब से एक वेव नेचर की तरह ट्रीट करने लग गए। तो बच्चों यहाँ से है ना, इनफैक्ट लोगों ने ये भी सोचा कि यार ऐसा कोई इंसान ज़रूर था पास्ट में जिसने एक थ्योरी दी थी कि लाइट वेव होती है। उस समय जब वो चिल्ला चिल्ला के बोल रहे थे तब हमने उनको इतना सोचा नहीं, लेकिन they went back to Huygens theory, Huygens wave theory पे वो लोग फिर से गए। उन्होंने जो चीज़ें लिखी थी उनको समझने की कोशिश करी, बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे समझ में भी आने लग गई लोगों को। यहाँ पे as they are going back to the light nature, we can come back to this question. But look at this part which is the most interesting part. यहाँ पे अगर हम दोनों को कंपेयर करें, यहाँ पे हम न्यूटन की पार्टिकल थ्योरी को, है ना, न्यूटन का जो कंट्रीब्यूशन है कि light is a stream made up of particles, ठीक है, एंड जो हाइगन का कंट्रीब्यूशन है कि वेव नेचर ऑफ लाइट होता है, उन दोनों को कंपेयर करें तो as people went back to Huygens theory, जब हाइगन्स थ्योरी पे फिर से आए तो सबसे पहले हमने क्या देखा, इंटरफेरेंस एक्सपेरिमेंट तो वेव नेचर को साबित कर रहा है और पार्टिकल नेचर को डिस्प्रूव कर रहा है। But if we go back to reflection, refraction, है ना, रिफ्लेक्शन तो पार्टिकल नेचर भी प्रूव कर पा रहा था इलास्टिक कोलिजन के थ्रू, रिफ्रैक्शन भी एक तरह से बोल पा रहा था कि interaction between the material medium and the light की वजह से बेंडिंग होती है लाइट रे की, बट रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन को हाइगन ने भी प्रूव किया हुआ है। हाइगन ने भी अपना जो कंस्ट्रक्शन दिया हुआ है, हाइगन का भी जो आ, पूरा एक इस तरह का वेव नेचर कैसा होता है, वेव का प्रोपोगेशन कैसा होता है, what is the concept of wave front, ये सब जब उन्होंने बताया हुआ था अपनी बुक में, उस समय बहुत सारे लोगों को इसकी अवेयरनेस नहीं थी, लेकिन उन्होंने रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन को बताया हुआ था, एक्सप्लेन किया हुआ था using the wave theory. Okay, and interference experiment totally is in the favour of wave nature of light. उसके बाद देखो दो एक्सपेरिमेंट्स और आए हैं, डिफ्रैक्शन एंड पोलराइजेशन। अगेन पूरी wave optics की सीरीज में हम लोग को इंटरफेरेंस के बाद डिफ्रैक्शन भी डिटेल में पढ़ना है, पोलराइजेशन भी एक लेक्चर पूरा लगता है उसको अपने को पढ़ना है। तो ये दोनों भी आपको पता चलेगा कि वेव नेचर ऑफ लाइट को ही सपोर्ट करते हैं। Diffraction is the bending of a wave around the obstacles. जैसे हमने देखा था ना रे ऑप्टिक्स के एक की होल वाले डायग्राम में की होल बहुत छोटा सा है, कोई भी होल हो इनफैक्ट अगर आप कहीं पे चाय की टपरी पे चाय पीने जाते हो आपको जो लाइट अराइव कर रही है through the hole seems to bend a bit, so that जो होल की यहाँ पे एक ब्राइट स्पॉट बनती है ना, इसको शेडो तो नहीं बोल सकते, सनलाइट इधर से आती, बट होल की वजह से जो यहाँ पे एक बड़ा सा स्पॉट बनता है उसकी डायमेंशन, एक्चुअल होल की डायमेंशन थोड़े से बड़े होते हैं, तो होल की डायमेंशन छोटी है, यहाँ पे उसका जो एक लाइट पहुँच रहा है वो बड़ा है, मतलब यहाँ पे बेंडिंग ऑफ लाइट रे हो रही है। And this is the diffraction experiment, bending of light, just like how sound bends around the obstacle. Sound भी आप लोग यहाँ से आवाज़ लगाओगे लेकिन दूसरे कमरे तक आवाज़ पहुँच जाएगी, बिकॉज साउंड वेव भी बेंड कर जाती है डोर्स के अराउंड, विंडोज के अराउंड। तो ये डिफ्रैक्शन एक्सपेरिमेंट है, डिफ्रैक्शन को लाइट के केस में हमें समझना है। पोलराइजेशन, क्योंकि लाइट एक, ट्रांसवर्स वेव है तो पोलराइज हो सकती है, वो भी हमें पढ़ना है। ऑलराइट, तो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि all the check box, all the boxes are checked for the wave theory, मतलब कि वेव थ्योरी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे एक्सप्लेन कर पा रही है और पार्टिकल थ्योरी जो है वो सिर्फ दो ही चीज़ों को एक्सप्लेन कर पा रही है, उसमें से रिफ्रैक्शन को भी उतना अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पा रही है, राइट। बहुत सारे अजम्पशन यहाँ पे लेने पड़ रहे हैं, किसी तरह का इंटरेक्शन है। और इंटरफेरेंस, डिफ्रैक्शन एक्सपेरिमेंट और पोलराइजेशन को तो बिल्कुल भी न्यूटन की थ्योरी एक्सप्लेन ही नहीं कर पा रही। तो इस पॉइंट पे एक विन विन सिचुएशन हमको लगती है, हमें लगता है कि यस, हाइगन ही वो भगवान है जिन्होंने लाइट को अच्छे से समझा है, बाकी सारे लोग तो इधर उधर की बातें कर रहे थे। But you might be surprise that there is one more experiment which again shook the entire world. पूरे, पूरे, अ, दुनिया को फिर से, पूरे साइंटिफिक कम्युनिटी को स्पेशली बहुत बड़ा एक झटका लगा जब एक बहुत इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट फिर से पिक्चर में आया। What is that experiment? Can you all guess? क्या आप गेस कर सकते हैं कि इंटरफेरेंस एक्सपेरिमेंट में तो 1801 में बता ही दिया था कि लाइट एक वेव फिनोमिनन है, पार्टिकल नहीं है। तो वो एक्सपेरिमेंट के बाद एक और एक्सपेरिमेंट ऐसा आया जिसमें और ज़्यादा कंफ्यूजन बढ़ गया है बच्चों। तो यहाँ पे एक एक्सपेरिमेंट और, which is the photo electric effect experiment conducted in, uh, you know, बहुत सारे इसके तो बहुत सारे इनफैक्ट एक्सपेरिमेंट्स हो रहे थे, लेकिन सबसे पहले उनको एक्सप्लेन किया ना अल्बर्ट आइंस्टाइन ने। अल्बर्ट आइंस्टाइन ने फोटो इलेक्ट्रिक एक्सपेरिमेंट को कंडक्ट नहीं किया था बाय द वे, ठीक है। तो उन्होंने एक्सप्लेन किया था 1905 में, और ये एक्सपेरिमेंट ये बताता है कि लाइट एक पार्टिकल नेचर है, लाइट, लाइट एक पार्टिकल फिनोमिनन है, यानी कि अभी तक जो हम वेव वाली अंडरस्टैंडिंग ले रहे थे लाइट की, सडनली उस पर एक रोक लग जाती है और लाइट का एक पार्टिकल सपोर्ट करने वाला एक्सपेरिमेंट फिर से पिक्चर में आता है, which is the most famous photo electric effect experiment. Photo electric effect concept क्या है आपको थोड़ा बहुत डिटेल में हम इनफैक्ट यहाँ पे बता भी सकते हैं। There is There is in fact yes this experiment which is conducted by Hallwachs and Lenard. Lenard और हेलवॉक ने 1901 में किया था, उसके पहले भी बहुत सारे साइंटिस्ट ने किया था, बट 1900 में इन्होंने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का एक पब्लिकेशन किया था। एग्जैक्टली क्या हो रहा है उनको इतना समझ में नहीं आया था, बट उनके एक्सपेरिमेंट में उन्होंने जो लाइट को एक मेटल की सरफेस पे, इंसिडेंट किया था और क्या देखा था कि इलेक्ट्रॉन्स का एमिशन हो रहा है, right. This is the photo electric effect का experiment, light falling on the metal surface and ejection of electrons is seen. तो काइनेटिक एनर्जी जो उनकी है वो डिपेंड नहीं कर रही है इंटेंसिटी ऑफ द लाइट पे। ये जो एक पर्टिकुलर स्टेटमेंट है कि काइनेटिक एनर्जी अगर इंटेंसिटी पे डिपेंड नहीं कर रही है, रादर फ्रीक्वेंसी या वेवलेंथ पे डिपेंड कर रही है, यही पार्टिकल नेचर को बताता है, है ना। इनफैक्ट हमें मॉडर्न फिजिक्स में तो ये डिटेल में पढ़ना ही है कि how this particular statement is representing particle nature. But अगर आपने केमिस्ट्री में स्पेशली फिजिकल केमिस्ट्री इलेवंथ में हम लोग थोड़ी सी ये चीज़ पढ़ लेते हैं, आप में से कई बच्चों को ये चीज़ इलेवंथ में थोड़ी बहुत पढ़ा दी गई है, आपको यहाँ पे सोचना चाहिए बच्चों को कि कैसे काइनेटिक एनर्जी इंटेंसिटी पे डिपेंड नहीं कर रही। अगर हम यहाँ पे लाइट की इंटेंसिटी बढ़ा दें ना, फ्रीक्वेंसी उतनी रखें, सपोज ग्रीन लाइट आ रही है, फ्रीक्वेंसी उसकी वही रखते हैं, लेकिन वेवलेंथ, इसकी जो इंटेंसिटी है उसको बढ़ा देते हैं। इंटेंसिटी कैसे बढ़ा सकते हैं, यहाँ पे एक के बजाय तीन पाँच इस तरह की लाइट यूज़ कर लें, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पे जो काइनेटिक एनर्जी है एक इलेक्ट्रॉन की वो नहीं बढ़ती है, उतनी ही रहती है। मतलब वेव की इंटेंसिटी बढ़ाने से काइनेटिक एनर्जी की ऊपर कोई इफेक्ट नहीं आ रहा है, यानी कि ये वेव नेचर की वजह से नहीं हो रहा है, ये लाइट के पार्टिकल नेचर की वजह से हो रहा है। लाइट को फिर आप मेड अप ऑफ फोटॉन्स इस तरह से बोलते हैं। वही अल्बर्ट आइंस्टाइन ने एक तरह से उस पॉइंट पे एक्सप्लेन किया। He explained that in 1905 dual behaviour of light is there. Light के दोनों बिहेवियर्स को उन्होंने प्रपोज किया और डिपेंड करता है बच्चों, वेव नेचर हो या पार्टिकल नेचर होता, डिपेंड करता है कि वो आसपास की सराउंडिंग से कैसे इंटरैक्ट करती है। लाइट का ये जो डुअल बिहेवियर है ये कभी वेव की तरफ ज़्यादा भारी हो जाता है, कभी पार्टिकल नेचर की तरफ ज़्यादा हो जाता है, depending on how the experiment is happening या आसपास में लाइट किस चीज़ को देख रही है, ऑब्स्टिकल्स की क्या डायमेंशंस हैं, स्पेशली जब छोटे डायमेंशंस हैं सराउंडिंग में, छोटे डायमेंशन है, जैसे स्लिट हो गई, स्लिट बहुत पतली सी आपने कार्व करी तो उसमें वहाँ पे वेव नेचर प्रोमिनेंट हो जाएगा, अदरवाइज पार्टिकल नेचर प्रोमिनेंट हो जाएगा। बाद में ये पता चला है कि even electrons which are well established particles, बहुत सारे ऐसे पार्टिकल्स जो कि बिल्कुल पार्टिकल ही माने जाते हैं, वो भी एक डुअल कैरेक्टर रखते हैं, डुअल कैरेक्टरिस्टिक ऑफ इलेक्ट्रॉन, है ना, which is showing interference and diffraction also, ठीक है, जिसकी वजह से हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप यूज़ कर पाते हैं। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप किस कंसेप्ट पे वर्क करता है कि इलेक्ट्रॉन्स का भी एक वेव नेचर होता है, उनकी भी एक वेवलेंथ होती है। तो ये सारी चीज़ें बच्चों आपको एक तरह से पार्टिकल्स के लिए भी ट्रू होती हुई पता चल रही है। तो this is one contribution by Albert Einstein. उसके अलावा हम बिल्कुल नहीं भूल सकते हैं the contributions of Fresnel, Foucault and Maxwell. Maxwell आप जानते होंगे, हमने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव नाम से एक चैप्टर किया है और मैक्सवेल के जो भी इक्वेशंस हैं वो पूरे इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म को बताते हैं। स्पेशली बताते हैं कि एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का क्या नेचर होता है, क्या स्पीड होती है, सबसे पहले मैथमेटिकली मैक्सवेल ही बता पाए हैं। एक्सपेरिमेंटली तो आपको लाइट की स्पीड मालूम थी, लेकिन मैक्सवेल की इक्वेशन से उसकी थ्योरेटिकल वैल्यू भी निकाल के हम प्रैक्टिकल वैल्यू के साथ ये कन्फाइन कर पाए कि यस दोनों वैल्यूज इनफैक्ट सेम है। मैक्सवेल की कंट्रीब्यूशन है, आइंस्टाइन की कंट्रीब्यूशन है, और वेव और पार्टिकल के बीच की ये लड़ाई एक तरह से है ना, लाइट का पार्टिकल नेचर होना यानी कि फोटॉन से मेडअप होना और लाइट का प्योरली वेव नेचर होना जैसा मैक्सवेल ने प्रेडिक्ट किया था, ये लड़ाई एक तरह से एक ट्रूथ पे आके ख़त्म होती है कि ठीक है यार, लड़ाई आज से नहीं करेंगे, आज से हम ये डुअल बिहेवियर लाइट का मान लेंगे। Light is a wave as well as particle depending on how the situation is, depending on light किन चीज़ों के साथ इंटरैक्ट कर रही है। तो ये आपको बहुत ही एक इंटरेस्टिंग बात पता चली होगी। सो फार हमने जो भी डिस्कस किया है इस लेक्चर में, तो जल्दी से कुछ क्वेश्चंस के थ्रू समझ लेते हैं बच्चों। यहाँ पे अगर मैं पूछूं आपको कि कैसे लाइट शो कर रही है वेव नेचर, लाइट शो कर रही है वेव नेचर, किस सिचुएशन में शो कर रही है, क्यों शो कर रही है, क्या लगता है आपको कौन से एक्सपेरिमेंट्स में शो कर रही है? क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पे है। Hello hello everyone, good afternoon. And आपके आंसर्स भी आ गए हैं। Light travels in a straight line, वो तो पार्टिकल नेचर को प्रमोट करता है। Light exhibits a phenomenon of reflection and refraction, वो भी पार्टिकल से एक्सप्लेन किया था। लेकिन अभी जो इंटरफियरेंस एक्सपेरिमेंट के बाद बात चली, डिफ्रैक्शन और पोलराइजेशन भी उसी चीज़ को सपोर्ट करते हैं कि लाइट एक वेव नेचर है, right. Light causes a phenomenon of photo electric effect भी क्या बता रहा था, ये भी हमको बता रहा था कि लाइट का एक पार्टिकल नेचर है, लाइट का पार्टिकल नेचर को प्रूव करता है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट फिर से। तो ये बात आपको यहाँ पे पता चल रही है क्वेश्चन नंबर वन में। ऑल्सो क्वेश्चन नंबर टू ये पूछ रहा है कि हमने जो रे ऑप्टिक्स के कंसेप्ट सीखे हैं बच्चों, हमने जो कंसेप्ट रे ऑप्टिक्स में सीखे हैं कि light travels in a straight line when medium is same, वो किस डायमेंशंस के लिए ट्रू है। The concepts of ray optics are valid for Which characteristic dimensions of the same order as the wavelength of light या much smaller than the wavelength of light, much larger than the wavelength of light, क्या लगता है? तो देखना ये क्वेश्चन लैंग्वेज बेस्ड है। कई बार ऐसा होता है ना, हम काफ़ी चीज़ें समझ तो जाते हैं लेकिन क्वेश्चन की लैंग्वेज कई बार हमें चैलेंज करती है। तो वो एक मेन एस्पेक्ट है अपने कंटेंट का कि लेक्चर्स में ही बच्चों को उस तरह के क्वेश्चंस करवाएँ जिनकी कई बार लैंग्वेज की वजह से दिक्कत बच्चों को रह जाती है। तो this question is basically asking, पूछ क्या रहा है बच्चों कि कौन से रे ऑप्टिक्स के कंसेप्ट हम वैलिड बोलते हैं जब डायमेंशंस ऑब्स्टेकल के ना, ये कौन से डायमेंशंस हैं जब लाइट किसी चीज़ के साथ इंटरेक्ट कर रही है ना, किसी ऑब्जेक्ट की इमेज बना रही है, उस तरह की चीज़ें में डायमेंशंस क्या होने चाहिए। Dimensions of that object must be much larger than the wavelength of light. जब लाइट की वेवलेंथ नैनोमीटर्स है बट ऑब्जेक्ट, इमेज, इनके डिस्टेंसेस, लेंस के डायमेंशन, इनके डिस्टेंसेस मिलीमीटर्स में है, सेंटीमीटर्स में या मीटर्स में भी है, वो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा है, much larger than the wavelength of light है। इस वजह से लाइट का एक रे ऑप्टिक्स वाला जो पार्ट है, जो कि पार्टिकल फिनोमिनन है, वो डोमिनेट करता है। फिर लाइट का कौन सा पार्ट डोमिनेट करेगा जब wave optics वाला क्वेश्चन बन जाएगा, that must be of the same order as the wavelength, है ना। उस केस में हम क्या आंसर करते हैं, जब लाइट की वेवलेंथ के ऑर्डर के ही डायमेंशंस हैं, स्लिट के या ना डिफ्रैक्शन में भी स्लिट के जो डायमेंशंस होते हैं वो करीब करीब same order as the wavelength of light होते हैं, तब जाके वेव फिनोमिनन वहाँ पे ज़्यादा अच्छे से दिखाई देता है। तो ये आपको कुछ दो क्वेश्चंस में चीज़ें समझ में आई है। Next moving on to the wave nature of light. अब हमें पता है कि जब लाइट का वेव नेचर होता है, ठीक है, पार्टिकल नेचर भी होता है बट वेव नेचर डेफिनेटली होता है, ये इंटरफेरेंस एक्सपेरिमेंट में समझा है। तो वेव के कुछ बेसिक्स हैं, बहुत बेसिक्स से कंसेप्ट हैं वेव के, हम एक बार रिवाइज कर लेंगे। इनफैक्ट इस पूरी सीरीज में मैंने मेक श्योर किया है कि कहीं ना कहीं जहाँ पे वेव वाले जो कंसेप्ट क्लास इलेवेंथ में आप सीखते हो ना, और आ, आप में से कई लोग हैं जो कि इलेवेंथ में वेव ऑन अ स्ट्रिंग या साउंड वेव के कंसेप्ट को स्किप कर दिया, तो that is perfectly all right, क्योंकि ऐसे कई बार हो जाता है कि जब भी इलेवेंथ क्लास के लास्ट टॉपिक्स आते हैं, एस एच एम हो गया, वेव्स हो गया, मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर हो गया, फ्लूइड मैकेनिक्स हो गया, तो वो इतना जल्दबाजी में करा दिए जाते हैं कि आप लोग उसको कहीं ना कहीं भूल जाते हैं एक तरह से। डोंट वरी, अपने सारे वन शॉट रिविजन्स भी आपको मालूम है कि अवेलेबल हैं। मैंने जो शुरू में लिंक दी थी लास्ट में फिर से बता दूंगा, tinyurl dot com slash Jayant one six one. This is one link बच्चों जो कि आपकी लाइफ को चेंज करेगी अगर आप अपने बैकलॉग से चिंतित हैं। इलेवेंथ क्लास के चाहे ट्वेल्थ क्लास के जो भी टॉपिक्स आपके वन शॉट रिवीजन में करने, tinyurl dot com slash Jayant one six one पे जाके देख सकते हैं, एब्सोल्युटली फ्री। ठीक है, ये आपको वेव का एक कंसेप्ट जो बीच में लगेगा ना, wave optics से तो ऑब्वियसली कुछ वेव वाली चीज़ें आपको मालूम होनी चाहिए, तो वो बीच बीच में मैं बताते रहूँगा। तो वेव क्या होता था याद करो, वेव को हम डिफाइन कैसे करते थे, this was a travelling disturbance, है ना, एनर्जी ट्रैवल करती है, पार्टिकल्स वहीं पे ऑसिलेट करते हैं, इस तरीके की अंडरस्टैंडिंग हम जो लेते थे कि ट्रैवलिंग डिस्टर्बेंस है, ट्रैवलिंग एनर्जी है।
ठीक है, and some physical quantity changing with space and time. Space और टाइम यानी कि एक्स और टी के फंक्शन में जब वाई कोऑर्डिनेट चेंज होता है, जब वाई डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट होता है पार्टिकल्स का, तो हम y as function of x and t लिखते थे। कैसे लिखते थे? Y is equal to a sine of k x minus omega t, ठीक है। तो इस तरह की एक इक्वेशन आती है वेव्स वाले चैप्टर में, जिसमें ए एम्पलीट्यूड ऑफ ऑसिलेशन होता है, वाई मतलब कि परपेंडिकुलर डायरेक्शन में डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन ये है वेव का, लेकिन इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। तो जब भी perpendicular to the propagation direction displacement होता है, उस तरह की वेव को हम ट्रांसवर्स वेव कहते हैं। ट्रांसवर्स वेव का डेफिनेशन आपने पहले भी शायद पढ़ा होगा, बट उसमें मेन बात आपको क्या याद रखनी, डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन मतलब वेव किस डायरेक्शन में जा रही है उसके परपेंडिकुलर में इसका डिस्प्लेसमेंट होता है। एक ट्रांसवर्स के अलावा लॉन्जिट्यूडनल वेव होता है, ट्रांसवर्स के अलावा लॉन्जिट्यूडनल वेव होता है जो कि साउंड वेव का एग्जाम्पल है। साउंड वेव में क्या हो रहा है, साउंड वेव में सेम डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में वेव प्रोपोगेट कर रही है, तो this is the direction of propagation, लेकिन वेव प्रोपोगेट कर रही है और ऑसिलेशन भी इसी डायरेक्शन में हो रहा है। That is the case of longitudinal wave. Example इसका हो गया साउंड वेव। एग्जाम्पल पिछले वाले का क्या हो गया बताओ, एक ट्रांसवर्स वेव का एग्जाम्पल दे सकते हैं आप? इस तरह की वेव जो कि perpendicular to the direction of motion oscillate करती है, तो एग्जाम्पल इसका हो गया वेव ऑन अ स्ट्रिंग ना, स्ट्रिंग वेव भी बोल सकते हैं अपन, string wave, wave on a thread, wave on a string जो हम पढ़ते हैं क्लास इलेवेंथ में। उसके अलावा आप देखोगे कि लाइट वेव भी एक ट्रांसवर्स वेव है। Light wave that we will study in this chapter is also a transverse wave, तभी उसका पोलराइजेशन प्रोसेस पॉसिबल है। पोलराइजेशन क्या करता है, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ऑसिलेशंस को कट कर देता है। एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ऑसिलेशन को कट कब कर पाएँगे आप, जब वेव ट्रांसवर्स नेचर की है और स्ट्रिंग के साथ भी पोलराइजेशन होता है। ये भी आप लोग पढ़ते हो, नहीं पढ़ा है तो वही बात कर रहा हूँ, बहुत सारी चीज़ें हम यहाँ पे फिर से रिवाइज करेंगे बीच बीच में। साउंड वेव आपकी इस तरह से ऑसिलेट कर रही है, and here the physical quantity that is changing with space and time is pressure. Sound को हम एज अ प्रेशर वेव भी यू नो लिख पाते हैं, डेंसिटी वेव की तरह भी लिख पाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम बेसिकली वेव के बारे में ऑलरेडी थोड़ा बहुत जानते हैं, थोड़ा बहुत जानते हैं, that is good enough. But यहाँ पे आपको ये भी समझना पड़ेगा कि बच्चों कुछ वेव्स होती हैं मैकेनिकल, कुछ होती हैं नॉन मैकेनिकल। मैकेनिकल वेव्स कौन सी होती है, जिनको एक मीडियम की ज़रूरत होती है, for example sound wave, for example wave on a string. And non mechanical wave कौन सी होती है, जो बिना किसी मीडियम के यानी कि वैक्यूम में भी ऑसिलेट कर पाए। तो ये एक कैरेक्टराइजेशन और होता है, that is what brings us to light waves. Light waves क्या है, एक तो ट्रांसवर्स नेचर की है।
आप इनफैक्ट ये कुछ चीज़ें लिख ले लाइट वेव के बारे में। एंड एक और चीज़ जो आपको समझनी है यहाँ पे वो है these are non mechanical. Non mechanical का क्या मतलब है कि ये बिना किसी मीडियम के भी, यानी कि वैक्यूम में भी प्रोपोगेट कर पाएगी। तो that is what light waves are. And light waves को हम समझ सकते हैं बच्चों इलेक्ट्रिक फील्ड का वेरिएशन ना। जैसे मैंने बोला साउंड के केस में प्रेशर है, light on wave on a string के केस में आपका displacement on the Y direction है। तो यहाँ पे electric field is that quantity that will change in space where light is there. तो यहाँ पे आप लोग जो एक डायग्राम देख रहे हो, आपने अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव चैप्टर हमने किया था करीब एक महीने पहले, उसमें जो डायग्राम था वही डायग्राम है। दिस इज इलेक्ट्रिक फील्ड का variation along the Y axis and magnetic field का वेरिएशन अलोंग जेड एक्सिस। और आप देख पा रहे हैं कि इस डायरेक्शन में, एक्स डायरेक्शन में वेव प्रोपोगेट हो रही है। ऑलराइट, तो वेव का प्रोपोगेशन समझ में आ रहा है। और इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड अगर वेरी करता है तो उसी की वजह से मैग्नेटिक फील्ड भी बनता है। इलेक्ट्रिक फील्ड की equation E is equal to E naught sine k x minus omega t हम लिखते हैं। मैग्नेटिक फील्ड भी उसी तरह से वेरी करता है। कैसे दोनों रिलेटेड होते हैं, क्या मैक्सवेल की इक्वेशन है, क्या मैक्सवेल की फाइंडिंग है, ये हमने थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस किया है in a chapter known as E M waves. तो सर्च करके आप देख सकते हैं, एक ही लेक्चर का टॉपिक है बट बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जेईई मेन के पॉइंट ऑफ व्यू से स्पेशली। एनीवे हमने वो चीज़ करी हुई है। And equation of light wave वाली चीज़ चीज़ है उसको आप बेसिकली समझो कि यस ये ट्रांसवर्स वेव है, नॉन मैकेनिकल वेव है और वेव है, इसी की वजह से आपका इसका जो नेचर होगा, जो फाइंडिंग्स होगी वो हम निकाल सकते हैं, बिकॉज साउंड वेव और वेव ऑन अ स्ट्रिंग का एक बेसिक आइडिया है। अपना ये सीरीज का लेक्चर नंबर थ्री डिटेल्ड में वेव वाले जो भी आपके बैकलॉग हैं, चाहे वो साउंड वेव के हैं चाहे वो वेव ऑन अ स्ट्रिंग के हैं, वो हम कवर करेंगे। And this is a basic idea कि इलेक्ट्रिक फील्ड चेंज हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगा और दोनों अगर एक दूसरे के परपेंडिकुलर ऑसिलेट करेंगे तो that is what light really is. किसने पता लगाया था, किसने सजेस्ट किया था, किसने बताया था? मैक्सवेल ने बताया था। ऑलराइट, तो ये मैक्सवेल की कंट्रीब्यूशन है। और अगर ये हम जानते हैं ना, ये एक तरह से क्विक रिकैप है कि ये चीज़ तो हम ऑलरेडी जानते हैं, तो हमें नई चीज़ इस चैप्टर में क्या पढ़नी है बच्चों, that is the wave front. तो यहाँ से ज़रूर लिखना चीज़ है, wavefront की एक हेडिंग भी बनाना बच्चों। यहाँ पे अगर आप एक सोर्स ऑफ लाइट को देख रहे हो इस डायग्राम में, अगर आपको एक सोर्स ऑफ लाइट यहाँ पे एक पॉइंट सोर्स ऑफ लाइट अगर मैं यहाँ पे बना दूँ at this point, then what will happen surrounding में, आसपास में क्या होने वाला है because of this small source of light. आप आसपास में देखेंगे कि इस तरह से कुछ वाइब्रेशंस है, इस तरह से चाहे वो सोर्स ऑफ साउंड हो, ना, इमेजिन करना कि सोर्स ऑफ साउंड, क्योंकि वो चीज़ हम ऑलरेडी, हमें कई बार लगता है ना कि कोई चीज़ ऑलरेडी मालूम है, साउंड के बारे में बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी समझ में आती है, तो वो साउंड का ही सोर्स मान लो, एक स्पीकर मान लो, है ना, एक पॉइंट इस तरह का एक स्पीकर है which is sending out sound waves in various direction. इसकी जो वेव्स जा रही है वो कैसे जा रही है, इस तरह जा रही है, इस तरह जा रही है, हर डायरेक्शन में जा रही है, ठीक है। तो ये आपका एक पॉइंट सोर्स की वजह से एक वेव का जनरेशन हुआ है और प्रोपगेशन हुआ है सर सभी डायरेक्शंस में, है ना। सिर्फ आपका आ, ऐसा नहीं है कि ये टू डायमेंशनल प्लेन में हुआ है, ये साउंड सोर्स की वजह से इस डायरेक्शन में भी, बिहाइंड द स्क्रीन भी बहुत सारे थ्री डायमेंशंस में इसकी वेव्स प्रोपगेट करेंगी। And if we make a contour, ध्यान देना यहाँ पे इस लैंग्वेज पे, if we make a contour of all particles which are vibrating in same phase, है ना, ये एकदम से क्या हुआ, तो यही चीज़, यही लैंग्वेज आपको समझनी है आज की इस क्लास में। कॉन्टूर का मतलब होता है ग्रुप, है ना। आपने जब एक पार्टिकल्स का ग्रुप बनाया है, कौन से particles, all those particles which are vibrating in same phase. Phase का कंसेप्ट यहाँ पे एक तरह से आप समझ सकते हो इन सेम वे ना। फेज का कंसेप्ट जब हम सिंपल हार्मोनिक मोशन चैप्टर पढ़ते हैं तो फेज का कंसेप्ट सबसे पहले अपनी लाइफ में आता है, उसके बाद वो वेव्स में साउंड वेव हो चाहे वेव ऑन अ स्ट्रिंग हो उसमें भी आता है। उसके बाद क्योंकि हमने ऑल्टरनेटिंग करंट रिसेंटली पढ़ा था, ऑल्टरनेटिंग करंट में भी जो फेजर का कंसेप्ट आता है वो फेज के ही कंसेप्ट से आता है, तो बहुत सही तबाही मचा देता है ये जब भी कंसेप्ट आता है। बट आप लोग अगर इसको मास्टर कर लोगे, specially in that one shot revision of S H M, S H M का एक वन शॉट रिवीजन हमने किया और पहला पूरा लेक्चर उसका हमने फेज के कंसेप्ट को समझने में किया है, तो आप लोग समझ सकते हैं वहाँ पे कि सेम फेज में इन द सेम वे जब वाइब्रेट कर रहे हैं बहुत सारे पार्टिकल, तो इसका मतलब बड़ा सिंपल है, थ्योरेटिकली आपको पता होना हो कहीं ना कहीं, आ, आपको कहीं ना कहीं इंट्यूशन ज़रूर है कि सारे ये पार्टिकल्स आप देख रहे हो जो सर्कल बना रहे हैं, ये सारे पार्टिकल्स का अगर मैं सर्कल बनाऊं, ठीक है, ये सारे पार्टिकल्स का अगर मैं एक सर्कल बनाऊं, तो ये जो सारे पार्टिकल्स अपने मैक्सिमा पे हैं, एक साथ अपने मैक्सिमा पे पहुंच रहे हैं, ये सारे पार्टिकल्स जो अपने मिनिमा पे एक साथ पहुंच रहे हैं, आप देख रहे हो इंडिविजुअल पार्टिकल। इस, इस डायग्राम को थोड़ा सा फुल स्क्रीन पे देखना तभी मजा आएगा। एक पार्टिकल यहाँ पे आपको दिख रहा होगा white dot, can you see how this is oscillating? Sound wave का एग्जाम्पल ले रहे हैं ना, तो ये एक पार्टिकल को अगर आप नोटिस कर रहे हो, ये अपने आप में कैसे ऑसिलेट कर रहा है, आगे पीछे, है ना, आगे पीछे मतलब कि मीन पोजीशन से मैक्सिमा पे, मीन पोजीशन से नेगेटिव मैक्सिमा पे, तो ये एक्सट्रीम से एक्सट्रीम में ऑसिलेट कर रहा है। लेकिन ऐसे सारे पार्टिकल्स जो कि इसके साथ मैक्सिमम पे जा रहे हैं, ऐसे सारे पार्टिकल्स जो इसके साथ मिनिमम पे जा रहे हैं, वो सारे पार्टिकल्स को अगर मैं ज्वाइन कर दूं तो मेरे पास यहाँ पे पॉइंट सोर्स के लिए, मैंने एक डायग्राम बनाया पॉइंट सोर्स के लिए। ये सारे कॉन्टूर्स, ये सारे ग्रुपिंग ऑफ पार्टिकल्स जब आ जाते हैं जो कि सेम फेज में है, इसी कंसेप्ट को हम कहते हैं wavefront. तो wavefront की ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट डेफिनेशन हो जाती है। आप लोग wavefront हेडिंग भी बनाएं। And contour of all particles मतलब वो सारे पार्टिकल्स जो कि सेम स्टेट ऑफ वाइब्रेशन में है, सेम, अ, तरीके से ऑसिलेट कर रहे हैं, सेम स्टेट ऑफ वाइब्रेशन में है, उन्हें हम ट्रेस करेंगे, उन्हें एक बार के लिए साथ-साथ में बना लेंगे। तो हमारे पास ये जो डायग्राम आता है, this is the diagram of wave front due to a point source, है ना। पॉइंट सोर्स की वजह से जो wavefront आ रहा है वो हमने यहाँ पे लिखा है। एक तरह से और भी आप समझ सकते हो बच्चों, एक ऑल्टरनेट डेफिनेशन, डेफिनेशन नंबर 2, है ना, थोड़ी सी बेसिक लैंग्वेज में है ये तो ज़्यादा अच्छे से आपको समझ में आएगी। कॉन्टूर वर्ड को यूज़ ना करें, जैसे कॉन्टूर वर्ड आप लोग जैसे जियोग्राफी में भी यूज़ करते हो ना, कॉन्टूरिंग बोलते हैं उस प्रोसेस को कि मैप पे वो सारे पॉइंट्स आपने बना दिए जो कि सेम हाइट पे है ना। देखा होगा ऐसा मैप आपने कभी कि इस तरह से बहुत सारे पॉइंट्स मैप पे जो कि सेम हाइट पे हैं, specially around a, specially around a mountain, ये सारे पॉइंट्स सेम हाइट पे होते हैं, इस वजह से उनको साथ में ग्रुप कर देते, कॉन्टूर कर देते हैं। यहाँ पे वो सारे पॉइंट्स जो कि सेम स्टेट ऑफ वाइब्रेशन में है, साथ में मैक्सिमा पे, साथ में मिनिमा पे। आप इस वाले पार्टिकल को देख रहे हो बच्चों, इस पार्टिकल को देखिए कैसे मैक्सिमा पे मिनिमा पे साथ में जा रहा है, है ना। बट एक पार्टिकल तो ऐसे ऑसिलेट करता है, ऐसे जंप करता है, सारे पार्टिकल्स जो कि आपके एक साथ बना दिए गए हैं वो आपको एक सर्कुलर फैशन में दिखेंगे। And definition number 2 is the surface joining all these points which are in the same phase, है ना। फेज का फंडा तो थोड़ा बहुत मालूम होना ही चाहिए। सेम फेज मतलब सेम मैक्सिमा पे है, सेम मिनिमा पे है, उनको अगर ज्वाइन कर दिया वो पूरी सरफेस को हम क्या कहते हैं, that surface is known as wave front. ठीक है, तो wavefront के लिए एक स्टेटमेंट लिख दिया आपने। डायग्राम बनाया कि नहीं, ये डायग्राम में इंपॉर्टेंट बातें क्या है बच्चों, इस डायग्राम में इंपॉर्टेंट बात क्या है कि ये पॉइंट सोर्स की वजह से जो आपका एक डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन आ रहा है, ये एरोज क्या बता रहे हैं बच्चों आपको, लाइट रेज का डायरेक्शन बता रहे हैं, ये एरोज आपको बता रहे हैं direction of propagation, direction of wave propagation. ठीक है, वेव किस डायरेक्शन में जा रही। दूसरी चीज आप देख रहे हैं कि the propagation of wave happens in the direction perpendicular to the wave front. क्या ये एक और चीज नोटिस कर पा रहे हैं हम कि ये जो एंगल है 90 डिग्री, ये जो एंगल है 90 डिग्री है, ये जो wavefront से लाइट के प्रोपगेशन का डायरेक्शन है ये डेफिनेटली परपेंडिकुलर होने वाला है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आपको नोट डाउन करना चाहिए कि आपका जो direction of propagation of wave होगा वो इन wavefront शेप से, जो कि सारे सेम फेज वाले पार्टिकल्स को मिला के बन रही है, उनसे हमेशा परपेंडिकुलर होने वाला है। ओके, परपेंडिकुलर होने वाला है। एक तो आपने ये लिखा, ये पॉइंट लिख लेना, डायग्राम में भी बना देना। ये 90 डिग्रीज जहाँ कहीं पे भी कट कर रहे हैं, ये डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन इस wavefront को कट कर रहा है। यहाँ देखो, ये सारे एंगल्स क्या होने चाहिए आपके, 90 डिग्रीज होने चाहिए। <laughs> ठीक है, एंड देखना एक क्वेश्चन जो मैं आपको यहाँ पे पूछ रहा हूँ कि because of this point source of light, because of the point source of light, what is the shape of the wavefront? जो wavefront हमने अभी जस्ट बनाया है कि शेप को हम क्या नाम दे सकते हैं, क्या शेप बोल सकते हैं? क्या ये सर्कुलर शेप है, क्या ये इलिप्टिकल शेप है, या फिर क्या है, क्योंकि ये थ्री डायमेंशन में है तो एक स्फेरिकल शेप हो जाएगी बच्चों। एक पॉइंट सोर्स की वजह से देखना यहाँ पे आपका जो सोर्स ऑफ लाइट या इवन अगर साउंड वेव भी होता ना, ये सारे कंसेप्ट्स ना आपके साउंड वेव पे भी लागू होते हैं। ये सारे कंसेप्ट्स आप लोग अपने वेव ऑन अ स्ट्रिंग पे भी लगा सकते हैं। अगर स्ट्रिंग भी थ्री डायमेंशंस में हो तो आपको लाइट की या जो भी वेव है वो हर दिशा में जाती हुई ऐसे दिखेगी। तो बच्चों एक पॉइंट सोर्स की वजह से, because of a point source, पूरे थ्री डायमेंशन में हर डायरेक्शन में लाइट प्रोपोगेट करेगा तो आपको एक स्फेरिकल wavefront दिखाई देगा, है ना। ये फर्स्ट केस हम बनाते हैं spherical wavefront because of a point source of light, because three dimension में बन रही है। यहाँ पे तो हमने फिर भी डायग्राम टू डायमेंशन में बनाया था, आपको यही कंसेप्ट को थ्री डायमेंशन में इमेजिन करना है और देखना है कि यस एक पॉइंट सोर्स की वजह से इनफैक्ट थ्री डी में स्फेरिकल wavefront बनेगा, है ना। These are all the particles जो कि सेम डिस्टेंस पे है, सेंटर से सेम डिस्टेंस पे है ये सारे पार्टिकल्स, सेम डिस्टेंस पे ये सारे particles same state of vibration में होंगे, सेम फेज में होंगे। यस और नो? इस चीज़ को आपको इमेजिन करना पड़ेगा। एक पॉइंट पे आपको ये डायग्राम्स बहुत अच्छा आइडिया दे रहे हैं, in fact the best idea that you can ever have about a wavefront. Wavefront को किसी किताब से पढ़ना, wavefront को इस लेक्चर में जैसे हम पढ़ रहे हैं, that is different level all together. तो बच्चों आप लोग इमेजिन ये भी करना कि एक पॉइंट सोर्स ऑफ साउंड है, एक स्पीकर है जिसकी वजह से जो साउंड वेव जा रही है वो कैसे जा रही है, पूरे थ्री डायमेंशन में जा रही है, not just in this plane but इससे ऊपर भी आ रही है, इस प्लेन के नीचे भी जा रही है। तो आपको समझ में आया, जैसे अपन ने प्रोपगेशन का डायरेक्शन बताया तो ये अंदर भी जाएगी, ये एक बोल्ड लाइन बाहर भी आएगी। ओके, इस तरह से जो भी पॉइंट सेम डिस्टेंस पे होंगे सोर्स से वो सारे सेम फेज में होंगे, है ना। Counter of all particles vibrating in the same phase. एक और एनालॉजी लेना, अगर आपने कभी अपने फायर क्रैकर्स देखे हैं जो कि स्काई में जाके बर्स्ट होते हैं, दिवाली का सीजन आने वाला है, आपने देखे होंगे कि कैसे फायर क्रैकर जो कि हवा में जाके फटते हैं, उनका भी सिमिलर अंडरस्टैंडिंग आप ले सकते हो कि किसी पॉइंट पे अगर एक वो एक्सप्लोजन हुआ है, है ना, अगर एक्सप्लोजन हुआ है उस पॉइंट पे जो भी पार्टिकल सेम डिस्टेंस पे होते हैं वो सेम फेज में होते हैं, क्योंकि वो सेम एक साथ में चले होते हैं इस पॉइंट से। तो ये पॉइंट सोर्स वाले केस में स्फेरिकल wavefront दिखता है। अपने को यहाँ से बहुत दूर से क्या दिखेगा, एक सर्कुलर शेप दिखेगा ना। कई बार टू थ्री टाइम्स भी ब्लास्ट होता है ना वो सेम बॉम्ब, क्या बोलते हैं उसको, आपको जानो मालूम होगा। तो वो दो तीन बार जो फटता है स्काई शॉट, वो एक बार में, दूसरी बार में और तीसरी बार में जब फटा है तो वो अलग-अलग शेप बनाता है। वो सर्कुलर दिखता है बट वो स्फेरिकल होता है। Alright, it seems circular but in reality it is spherical, because ये जो आपका पॉइंट सोर्स है उसकी वजह से लाइट वेव्स जा रही है हर दिशा में, ठीक है। तो देखना ये एक और डायग्राम है, बिल्कुल आपको ये चीज़ समझ में आ रही होगी कि ये कैसे स्फेरिकल शेप है, not just a circular shape. But ये एक और चीज़ जो कि हमने यहाँ पे पॉइंट आउट किया है कि इनके wavefront से जो एंगल है, इन डायरेक्शन ऑफ प्रोपेगेशन का wavefront से जो एंगल है that is 90 degree. I hope you have written this point also. इस पॉइंट को नहीं लिखा है अभी तक तो लिख जरूर लें that these rays are perpendicular to the wavefront. Very important कि जहां पे भी ये wavefront को देखो डायरेक्शन ऑफ प्रोपेगेशन कट कर रहा है, वो 90 डिग्री एंगल एक बना रहा है। तो ये आपका एक पॉइंट सोर्स की वजह से wavefront की शेप हो गई है। पॉइंट सोर्स के केस में अगर ऐसा होता है then let's come to one case where we get a planar wavefront also. बच्चों second type, second shape of the wavefront हो सकता है प्लेनर wavefront. यहाँ पे आप देख रहे हैं इस डायग्राम में बहुत सारे जो आपके इस तरह के प्लेन्स बने हुए हैं। ये आपका एक प्लेन जो बना हुआ है तो हाईलाइट करते हैं हम, ये प्लेन और ये प्लेन कैसे बन सकता है, इस तरह का प्लेनर wavefront कैसे बन सकते हैं। ये तभी बन सकते हैं जब आपकी लाइट वेव एक परपेंडिकुलर डायरेक्शन में प्रोपोगेट कर रही है। लाइट वेव इनसे परपेंडिकुलर बनाएंगे, direction of propagation wavefront से परपेंडिकुलर होता है, ये बनाएंगे। और अगर हम इसको परपेंडिकुलर बना रहे हैं तो हमें समझ में आ रहा है कि जब लाइट वेव एक दूसरे से पैरेलल है, लाइट रेज जब पैरेलल बनाते हैं हम, लाइट, लाइट रेज को जब हम पैरेलल बनाते हैं एक दूसरे से, उस केस में प्लेनर wavefront हमें मिलते हैं। आपको ये चीज़ का ख्याल रखते हुए परपेंडिकुलर बनाना है, wavefront से ये परपेंडिकुलर है, ये आपको समझ में आ रहा है थ्री डायमेंशन में, इसलिए ये एंगल आपको 90 डिग्री लग नहीं रहा होगा, बट डेफिनेटली ये 90 डिग्री है। और जब लाइट रेज आपकी एक दूसरे से पैरेलल है तो आपको क्या मिला है, एक प्लेनर wavefront. ये सेकेंड टाइप है प्लेनर wavefront, और इस तरह से एक डायग्राम आप बना सकते हैं। ऑलराइट, ठीक है।
ये लिखा। फिर देखना एक और पॉइंट, साइड साइड में हम लोग कुछ प्रॉपर्टीज भी डिस्कस कर रहे हैं। हमने जैसे एक property rays are perpendicular to wavefront अभी समझ लिया अच्छे से, तो एक प्रॉपर्टी और समझना, एक प्रॉपर्टी और आप क्या समझेंगे, the time taken by the light to travel from one wavefront to another, है ना, one wavefront to another time taken is same along any line, है ना। तो यहाँ पे ये टाइम वाली एक प्रॉपर्टी आपको और लिखनी चाहिए, the time taken by the light to travel from one wavefront to another, यानी कि यहाँ से यहाँ पे आने के लिए, फिर यहाँ से यहाँ पे आने के लिए, यहाँ से यहाँ पे आने के लिए सेम समय लगेगा। अब ये सेम समय क्यों लगेगा, क्योंकि ध्यान दो ये आपके डिस्टेंसेस सेम होंगे, ये सारे डिस्टेंसेस यूजुअली आप लैम्डा यानी कि वेवलेंथ के इक्वल बोल भी सकते हो, नहीं भी बोल सकते हो, बट ये अगर आप कभी बना रहे हो डायग्राम तो मेंशन कर सकते हो कि ये सारे डिस्टेंसेस लैम्डा है। देख रहे हो, हमने इनफैक्ट इस डायग्राम में भी, यहाँ वाले इस वाले डायग्राम में भी ये डिस्टेंस लैम्डा, ये डिस्टेंस लैम्डा को शो कर सकते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं है, हालाँकि wavefront का कंसेप्ट ये इम्पोज नहीं करता है कि ये वेवलेंथ का ही डिस्टेंस होना चाहिए, बट सपोज अगर अपन मेंशन करते हैं ये लैम्डा है तो ये भी लैम्डा होना ज़रूरी है, फिर सारे डिस्टेंसेस सेम होना ज़रूरी है। और अगर सारे डिस्टेंसेस सेम है, नेचुरल सी बात है कि लाइट को यहाँ से यहाँ पे आने में और यहाँ से यहाँ पे आने में सेम समय लगेगा, है ना। डिस्टेंसेस सेम है तो फिर से देखो, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, एक wavefront से दूसरे wavefront तक आने में किसी भी लाइन के अलोंग, मतलब कभी ये लाइन ले लिया आपने, कभी यहाँ पे देखो ये लाइन के अलोंग आप आ रहे हो ना, यहाँ से यहाँ पे, यहाँ से यहाँ पे, तो light take same time while travelling from one wavefront to another along any line, ऐसे लिख सकते हैं आप लोग। और ये आपको एक और प्रॉपर्टी wavefront की बता रही है। वैसे यहाँ पे मैंने एक और चीज़ बता रखी है इस डायग्राम में, interesting to know how can a planar wavefront be generated. Planar wavefront बनेगा कैसे, कई बार ये आपके दिमाग में आना चाहिए, आ, क्योंकि पॉइंट सोर्स की वजह से स्फेरिकल wavefront बनता है। पॉइंट सोर्स तो अपने को इमेजिन भी हो सकता है, बट प्लेनर wavefront कैसे बन सकता है, तो आप जैसे सन को इमेजिन करें बच्चों, ये आपका एक सन क्योंकि बहुत दूरी पे है, असल में बहुत सारे पॉइंट सोर्सेज से बना हुआ है, है ना। तो हर एक पॉइंट सोर्स का वेव कैसा आ रहा है, स्फेरिकल, हर एक पॉइंट सोर्स का वेव कैसा आ रहा है, स्फेरिकल wavefront आ रहा है ना। बट इतने सारे पॉइंट सोर्सेज हैं सन पे या किसी भी लाइट सोर्स पे, इतने सारे पॉइंट सोर्सेज हैं कि उनकी वजह से जो वेव जनरेट हो रही है फाइनली वो इंटरफेयर होके प्लेनर wavefront बनाती है, है ना। तो ये आपको एक छोटा सा मैंने अंडरस्टैंडिंग बताया कि कैसे प्लेनर wavefront एक्चुअली बन पाता है, क्योंकि सन की वजह से जो लाइट रेज आ रही है वो एक दूसरे से पैरेलल है, सन की वजह से जो लाइट रेज आ रही है वो एक दूसरे से पैरेलल है, बट पैरेलल लाइट रेज कब बन पाती है? जब बहुत दूर में आपकी लाइट रेज किसी पॉइंट से ही स्टार्ट होती है, पॉइंट से वो शुरू में स्टार्ट होती है तो वो ऐसे बनती, but after a very long distance क्या हो जाती है, वो ऑलमोस्ट पैरेलल हो जाती है। ठीक है, उस केस में आपको प्लेनर वेव फ्रंट्स दिखाई देते हैं। ऑलराइट, ये प्लेनर wavefront देखो आप ऐसे भी बना सकते हो ना, एक प्लेन, दो प्लेन, तीन प्लेन, इनसे परपेंडिकुलर है ये रे का जो डायरेक्शन है, इनसे परपेंडिकुलर है, आप समझ पा रहे हो। तो ये थोड़ा सा टिल्टेड व्यू, ये साइड व्यू है, ये डायरेक्शन ऑफ प्रोपोगेशन है, ये 90 डिग्रीज है और ये आपका प्लेनर wavefront है। इस तरह से आप साइड व्यू भी बना सकते हैं इसका, एग्जाम में अगर बनाना पड़े तो आप बना सकते हैं कि लाइट रेज अगर पैरेलल टू ईच अदर है, जैसे बोर्ड एग्जाम में भी अब वो ऑब्जेक्टिव्स आ रहे हैं, राइट, तो वो जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आ रहे हैं उनमें आपको डायग्राम हो सकते हैं ऑप्शंस में कि भाई एक प्लेनर wavefront कैसे होगा, किस वजह से होगा, है ना, डायग्राम से। तो दो चीज़ें जो आपने यहाँ पे समझ ली, the rays have to be made perpendicular to the wavefront and the time taken by the light to travel from one wavefront to another is same along any line. ठीक है, तो टाइम वाला प्रॉपर्टी, एक परपेंडिकुलर होने वाला प्रॉपर्टी आपने लिख लिया है। तो जल्दी से मुझे ये क्वेश्चन का आंसर भी बताएं बच्चों। क्वेश्चन नंबर थ्री को देखें, नंबर थ्री को सोचें, प्रोसेस करें और आंसर करें। <clears throat> What shape of wavefront is produced when a uniform linear source of light is there? Linear source of light क्या आप इमेजिन कर सकते हैं कैसा होगा, असल में दिखेगा कैसा? आप अगर एक ट्यूब लाइट की बात करें, आप घरों में जो ट्यूब लाइट बच्चों यूज़ कर रहे हैं, that is also a linear source of light. जब लाइट का सोर्स एक लाइन के अलोंग है तो उसका करस्पॉन्डिंग wavefront का शेप क्या होगा, shape of the wavefront बोला है, ऑप्शंस आपके सामने हैं। इस पॉइंट पे अगर आपने ऑब्वियसली ए और बी को एलिमिनेट कर दिया है तो अच्छी बात है, क्योंकि ये पॉइंट सोर्स और ये एक सोर्स एट इनफाइनाइट डिस्टेंस वाला केस हो गया, प्लेनर वाला। लेकिन सिलेंड्रिकल सोर्स, सिलेंड्रिकल, uh, wavefront का shape is the correct answer. तो सी कैसे होगा यहाँ पे देखना, अगर आपके पास सिलेंड्रिकल wavefront बनने का स्कोप है तो वो बनता है because of infinite line, infinite line of light, है ना। आप अगर यहाँ पे जैसे इनफाइनाइट लाइन ऑफ चार्ज या वायर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड वाले केसेस पढ़ चुके हैं तो ये समझना आसान होगा कि जब आपका लाइट का सोर्स इस तरह से लीनियर है ना, ये बीच वाला पार्ट आपका इस तरह से डॉटेड बना रहे हैं क्योंकि वो बीच में है, तो लाइट का सोर्स ही लीनियर है, मतलब लाइट कैसे जा रही है, लाइट कैसे इससे निकल के प्रोपोगेट कर रही है, ऐसे भी कर रही है, इस तरफ भी कर रही है, इस तरफ भी कर रही है। जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड हुआ करता था ना बच्चों, जिस तरह से इनफाइनाइट लाइन ऑफ चार्ज में इलेक्ट्रिक फील्ड हुआ करता था, वैसे भी, वैसे ही अभी इलेक्ट्रिक फील्ड तो नहीं है, but what is this, This is light का प्रोपगेशन। लाइट ऐसे जा रही, अपने को क्या इंश्योर करना है कि लाइट किसी भी पॉइंट पे wavefront की शेप से परपेंडिकुलर हो, ठीक है। तो ये wavefront की शेप क्या आ जाएगी, सिलेंड्रिकल, क्योंकि लाइट वेव हमेशा इससे परपेंडिकुलर, लाइट का डायरेक्शन ऑफ प्रोपगेशन इससे परपेंडिकुलर होना चाहिए, ठीक है। तो ये डायग्राम्स बनाना, ये विजुअलाइजेशन लेना इस तरह की, ये आपका wavefront की अंडरस्टैंडिंग का पार्ट है। Let's summarise what we have learned so far. We have learned three types of wave fronts. Three types of wave fronts में एक सबसे पहले जो हम पढ़ रहे हैं वो है spherical wave front. Spherical wave front एक पॉइंट सोर्स की वजह से बनता है। टू डायमेंशन में ये सर्कुलर दिखता है, लेकिन असल में ये थ्री डायमेंशन में पॉइंट सोर्स का स्फेरिकल wavefront बनता है। That is how you can draw the diagram, so that they are perpendicular also. Okay, second हमने पढ़ा है सिलेंड्रिकल wavefront. सेकंड हमने पढ़ा है सिलेंड्रिकल wavefront, जो किससे बन रहा है, आपकी line source, line source of light charge है ना, line sorry line linear source of light की वजह से बन रहा है। लाइन सोर्स भी बोल सकते हैं या लीनियर सोर्स भी बोल सकते हैं। एंड उसकी वजह से जो आपका प्रोपगेशन का डायरेक्शन होगा वो भी बना दिया करो। लाइट ऐसे प्रोपगेट कर रहा है, ऐसे कर रहा है, ऐसे कर रहा है ना, थ्री डायमेंशन में कर रहा है। डॉटेड बना सकते हो जो चीज़ आपकी प्लेन से पीछे है। And you can see that these are perpendicular to the wavefront. Wavefront से परपेंडिकुलर होना इनका जरूरी है। थर्ड हमने प्लेनर wavefront भी सीखा है। प्लेनर wavefront कब बनेगा, जब लाइट आपकी लाइट रेज आपकी पैरेलल है। पैरेलल लाइट रेज कब होगी, जब सोर्स इन्फिनिटी पे है ना, source is very far away, like in the case of the sun, source infinity पे है, तब जाके आपकी प्लेनर wavefront बनती है। बहुत बढ़िया। तो एक तो आपको wavefront की शेप का अंदाजा हुआ, राइट। और दो पॉइंट्स अपन ने प्रॉपर्टीज रैदर क्या पढ़ी है, these are important points as well as properties about wavefront. Wavefront के रिलेशन में क्या दो प्रॉपर्टीज हमने समझी हैं, that the rays are perpendicular to the wavefront, ये तो बहुत अच्छे से दिमाग में आपके बैठ गया होगा। And the other thing is that the time taken by the light to travel from one wavefront to another is same along any line. ठीक है, टाइम टेकन की टर्म्स में ही लिखना है, ऑल्दो हम इसको डिस्टेंस की टर्म में भी बोल सकते हैं, लेकिन आपको मैं ये बताऊंगा कि कैसे ये सिर्फ डिस्टेंस की टर्म्स में बोलने में गड़बड़ हो जाएगा। Time taken is more appropriate. समय जो आपको एक wavefront से दूसरे wavefront पे जाने में लगता है वो सेम होता है along any line of propagation. Alright, तो ये क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क दूंगा। एक और क्वेश्चन जो मैंने शुरू में बताया वो भी मैं आपको होमवर्क दूंगा, ये क्वेश्चन भी होमवर्क दूंगा। कुछ क्वेश्चंस तो आपको ट्राई करने पड़ेंगे so that we can take them up in the next लेक्चर या फिर आपके जेपीपी सेशंस भी मैं रखूँगा, इस पर बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप उनको अटेंड करें और ये क्वेश्चंस आप लोग ट्राई करके इनके आंसर भी वेरीफाई कर सकते थे। Answers will be given in the description में जो पीडीएफ है उसमें आपको इसके सॉल्यूशंस आंसर भी मिल जाएंगे। और बच्चों हम क्या करेंगे, हम जो शुरुआती दो तीन लेक्चर्स का एक बेसिक आइडिया है, इस पूरे सीरीज़ में हम करीब दस लेक्चर करेंगे, तो शुरू के दो तीन लेक्चर्स में जो बेसिक आइडिया लेंगे उसकी रेगुलरली प्रैक्टिस भी करेंगे। So that will again happen in this slot one thirty to three. हम लोग क्लास ट्वेल्थ की फिजिक्स ले रहे हैं, उसके बाद केमिस्ट्री, मैथ्स, और आपको पता है कि क्लास इलेवंथ के भी लेक्चर्स अपने डेली लाइव चलते हैं till ten thirty P M every day. If you are new to the channel, make sure subscribed है, मेक श्योर आप लोग अपने लेक्चर्स को लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, हैशटैग jee live daily ज़रूर यूज़ करें जब भी आप इस तरह के लेक्चर्स को समझ के और अच्छे से इस इनिशिएटिव को सपोर्ट करना चाहते हैं। Good things will last only when they are supported. All right, जैसे अगर अपने देश में अगर एक अच्छी सरकार आ जाती है तो हमारे ये दायित्व बनता है कि हम उसे टैक्स दे के या वोट दे के सपोर्ट करें, राइट। उसी तरह से आप लोग भी इस चैनल को अपना प्यार, अपना सपोर्ट ज़रूर दें। टेलीग्राम को भी आप लोग एक्सप्लोर कर सकते हैं, टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करके आप लोग Unacademy JEE उस पर सर्च करके उसे फॉलो कर सकते हैं। इस ग्रुप में आपको सारी information regarding anything new we are doing, हम लोग बहुत सारी नई सीरीज लॉन्च करते हैं, नए नए इनिशिएटिव्स करते हैं। तो इन लेक्चर्स के अलावा प्रैक्टिस, मोटिवेशन, बहुत सारी चीज़ें हम जो अनअकैडमी की लर्निंग ऐप पे भी करते हैं उसको हम टेलीग्राम पे बताते हैं स्टूडेंट्स को। अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे आपको बहुत सारे और लेक्चर्स, प्रैक्टिस सेशंस इस तरह से मिलेंगे which is something like never before. आपको डिस्क्रिप्शन में जो अनअकैडमी की लिंक है और एक साथ जो मैंने एक और लिंक आपको बताई जिसमें सारे वन शॉट रिविजन्स वगैरह पढ़े, प्रैक्टिस सेशंस वगैरह पढ़े, that is this link. और उसके अलावा आपको एक लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है अनअकैडमी की प्रोफाइल की, which will take you to this special classes. These classes are meant to be for interaction, for motivation. अपने बहुत सारे बच्चे अपनी बात रख पाते हैं, वॉइस के थ्रू भी अपनी बात आप रख पाते हो, लिख भी सकते हो और डाउट्स भी अपने अपलोड कर सकते हो। और उसके अलावा हमने बहुत सारी प्रैक्टिस सेशंस करी हुई है पास्ट में, हमने इस तरह की प्रैक्टिस करी जैसे कि एग्जाम में आपकी होती है, एग्जाम में जिस तरह क्वेश्चन अपीयर होगा बच्चों स्क्रीन पे और आपको एक टाइम लिमिट में बहुत सारे क्वेश्चंस करने होते हैं, उसी तरह से हम लोग अगर डेली क्लास करते हैं तो that is the strength, that is the power of Unacademy learning app. Unacademy dot com पे भी आप जाके देख सकते हैं। तो ये फ़ायदा क्या हो जाता है यूट्यूब में और इसमें क्या फ़र्क हो जाता है, क्योंकि आप रोज़ उसी तरह से क्लासेस अटेंड कर रहे हैं जैसे कि एग्ज़ाम है, कि एग्ज़ाम ऑनलाइन है। अगर आप इंजीनियरिंग एस्पिरेंट हैं आपकी एग्ज़ाम सारी ऑनलाइन ही होने वाली है। नीट एस्पिरेंट्स के लिए भी in the very near future आपकी एग्ज़ाम्स ऑनलाइन हो ही जाएंगी। आप जब एग्ज़ाम ऑनलाइन देने वाले हैं, तो रेगुलरली अगर आप प्रैक्टिस भी वैसे ही करेंगे टाइमर के साथ, पोल फीचर के साथ, ए बी सी डी दबा के, आपकी वो कॉन्फिडेंस, आपकी जो एक अलग तरह से एक अंडरस्टैंडिंग बनती है, जो आपकी एक्यूरेसी बनती है और जो आपकी स्पीड बनती है, दोनों इंप्रूव करती है। And that is the overall thing, that is the entire thing you need to crack any competitive exam, चाहे वो बोर्ड एग्जाम से चालू करें, लेकिन C E T exam, JEE Main और jee advanced में भी अपने सारे स्टूडेंट्स ने बहुत अच्छी ranks, in fact K V P olympiad level पे भी बहुत सारा अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। ऑल इंडिया रैंक 1 इस साल अनअकैडमी से ही आया है JEE Main exam में। ये बहुत सारे फैक्टर्स हैं बच्चों जो बताते हैं कि already like with in 2 years हमने स्टार्ट किया, अभी 2 साल हुए हैं, उसी में क्यों ऐसा हो पाया, क्योंकि combination of best of the educators with best of the technology. आपकी टेक्नोलॉजी एजुकेटर्स के हाथ में और अच्छे से आपको एबल बनाती है, काबिल बनाती है अपने बच्चों को और सहूलियत से ट्रेन कर पाती है। एक एवरेज बच्चा भी बहुत अच्छे लेवल पे पहुंच पाता है because इस तरह से ये सेटअप किया हुआ है, राइट। आपको वही बात है कि ऑनलाइन का जो बेनिफिट है, ऑनलाइन एग्जाम में बेटर परफॉर्म करने के लिए जो चीज़ें हैं और साथ साथ जो बेस्ट एजुकेटर्स आपके हो सकते हैं। जेई लाइव डेली टीम के आपके तीनों बैचेस इलेवन ट्वेल्थ और ड्रॉपर्स के अभी चल रहे हैं। उसके अलावा आपको यहाँ पे कोटा के एजुकेटर्स से पढ़ना है, ऐसे ऑथर से पढ़ना है जिनकी बुक्स आप लोग ऑलरेडी जानते हैं, बहुत पॉपुलर हैं बुक्स। डीसी पांडे सर हैं, नवस्ती सर हैं, एम एस चौहान सर हैं, इनकी बुक्स आप ऑलरेडी जानते हैं बच्चों, इनको लाइव पढ़ते हुए सुन सकते हो, देख सकते हो, डाउट्स पूछ सकते हो ओनली ऑन अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन। तो ऑब्वियसली ये एक पेड प्लेटफॉर्म है बच्चों, अनअकैडमी का ये जेई चैनल का कंटेंट, बहुत सारी स्पेशल क्लासेस, बहुत सारे टेस्ट भी डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक में मिलेंगे, absolutely free. But Unacademy learning app उसके लिए आपके फ़ोन में होनी ज़रूरी है। Make sure Unacademy learning app को आपने अपने फ़ोन्स में इंस्टॉल ज़रूर कर लिया है। If not, do it right away. Unacademy learning app को ओपन करके आप I T JEE, NEET, C T exam, जो भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, एक चीज़ ज़रूर कर लेना, विद द कोड जयंत आप लोग सर्च कर लेना मेरे नाम से कोई भी स्पेशल क्लास और उसी से वो अनलॉक भी कर लेना। As I said, the special classes, ये यूट्यूब के लेक्चर्स, बहुत सारे टेस्ट भी आप जो इस ऐप पे सर्च करेंगे, बहुत सारे टेस्ट प्रैक्टिस वगैरह, बहुत सारी चीज़ें एब्सोल्युटली फ्री है, उसको आप लोग इस कोड से, जयंत कोड से अनलॉक कर सकते हैं। अदरवाइज आपको किसी पॉइंट पे ये लगे कि यस आपको पूरा फुल फ्लेजेड जो एक प्रीमियम प्लान होता है जिसमें आपको सारे के सारे फीचर्स एक्टिवेटेड होते हैं, डाउट क्लियरिंग हो गया, आपके सारे courses done by every educator, just think about this, सारे कोर्सेज जो कि हर एक एजुकेटर ने करे हैं, सारे के सारे कोर्सेज आपके अवेलेबल होंगे। आप चूज कर सकते हो कि आपका अगर कोई पर्टिकुलर टॉपिक वीक रह गया, इलेवेंथ में वीक रह गया, उसको इम्प्रूव कैसे करना है, या आपने कोई टॉपिक कभी करा ही नहीं है उसको कैसे बेस्ट पॉसिबल वे में कर पाए। बहुत सारे मल्टीपल ऑप्शंस रहेंगे तो आप लोगों को अच्छा होगा, आसानी होगी। बहुत सारी लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस हैं, जो पुरानी क्लासेस हो गई उनकी रिकॉर्डिंग तो है ही है। Interactive classes will make you understand things better way में, क्योंकि आप इंटरेक्ट कर सकते हो, डाउट पूछ सकते हो, वॉइस से पूछ सकते हो। बहुत सारी प्रैक्टिस मटेरियल पीडीएफ फॉर्म में जो आपको मिलती है, ठीक है। प्रिंटेड फॉर्म में भी मिलती है, आइकॉनिक में, पीडीएफ में आप लोग को ज़्यादा कंफर्टेबल है तो और अच्छी बात है, क्योंकि आपको कभी कोई और सोर्स खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको अपने और पैसे किताबों में या कम्यूट में एक दर एक जगह से आना जाना उसमें खर्च नहीं करने पड़ेंगे। तो that is the best thing about the plus subscription. बहुत सारी टेस्ट भी आपका इंश्योर करती है कि रैंक अच्छा आएगा, आपको पता चलेगा किस पॉइंट पे आप कितने, अ, अच्छे लेवल पे हैं। तो बच्चों ये प्लान स्टार्ट होते हैं एट रुपीज़ 1980 पर मंथ, ठीक है। तो पर मंथ करीब 65-70 रुपीज़ के प्लान्स हैं जो कि आपके क्लास, अ, ट्वेल्थ, क्लास टेंथ, क्लास इलेवेंथ से चालू हो रहे हैं। This is 1 year plan, this 2 year plan and this is 2.5 year plan, क्योंकि क्लास बच्चा नाइन टेंथ से भी स्टार्ट कर सकता है। ये जयंत कोड से मैक्सिमम डिस्काउंट पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। जयंत कोड मेरा पर्सनल कोड है, when you use it, use it proudly, क्योंकि आप जब भी अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे आते हैं अपने बहुत सारे ऐसे कोर्सेज हैं क्योंकि आपको ज़ीरो से एडवांस लेवल के बियॉन्ड कोर्स को अगर आप ज़ीरो से देखना चाहते हैं तो भी अवेलेबल है, जब आप उसको शॉर्ट रिवीजन की फॉर्म में देखना चाहते हैं वो भी अवेलेबल है, चाहे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स तीनों की हम बात करें, यस ये कोड से मैक्सिमम डिस्काउंट लेके ये सारी चीज़ें आपको एब्सोल्युटली मिलेंगी और आपको पूरा का पूरा फ़ायदा भी होगा। बच्चों एक आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी होता है अपने पास। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आपको एक personal coach, personal guide available रहता है जो आपको ये बताता है कि आपको एग्जैक्टली अगर कहीं कंफ्यूजन है तो कैसे उससे आगे आए। हो सकता है कि आपको यहाँ पे कोई एक पर्टिकुलर टॉपिक में बैकलॉग हो या फिर आपका एक पूरा ही प्रिपरेशन जो है वो अलग तरीके से स्टार्ट हुआ है। हो सकता है आपने ज़ीरो से स्टार्ट नहीं किया, हो सकता है बीच में कहीं स्टार्ट कर रहे, वॉट एवर जो भी आपका कंसर्न हो सकता है, आपको कभी, अ, लो फील हो सकता है, मोटिवेटेड नहीं है आप इनफ, वो personal coach is there to guide you, mentor you. Again you can take it with maximum discount using the code Jayant. Okay alright, अपने जो अपकमिंग बैचेज है उसकी इन्फॉर्मेशन जल्दी से दे देता हूँ। आपके जो एक्सेल बैचेज होते हैं वो Dropper के बैचेज होते हैं। एक्सेल बैचेज अपने Dropper के बैचेज हैं जो कि देखना अभी 6 तारीख को चालू हो रहा है, 6 तारीख को मतलब कल चालू हो रहा है और नेक्स्ट वीक थर्टीन को भी चालू हो रहे हैं, ठीक है। तो ये अपने एक्सेल बैचेस ड्रॉपर्स के। इमर्ज बैच क्लास इलेवेंथ के बच्चों के लिए एप्ट होता है। इमर्ज बैचेस क्योंकि क्लास इलेवेंथ में बच्चे अभी भी कई बार, अ, टाइमली शुरुआत नहीं कर पाते हैं, that is all right बच्चों, क्लास इलेवेंथ में आप कभी भी चालू करें, this is in fact the best moment. आप लोग सिक्स अक्टूबर का कल का या फिर नेक्स्ट वीक का ये बैच ज़रूर ज्वाइन करें अगर आपका टारगेट है 23, ठीक है। इलेवेंथ में बच्चा है मतलब 23 में जेई लिखेगा और आपको ये बैचेस ज़ीरो से सारी चीज़ें शुरू से पढ़ाएंगे। इमर्ज बैच बोलते हैं क्लास इलेवेंथ के बैच को। एक क्रैश कोर्स बैच चालू हो रहा है 22 एस्पिरेंट्स के लिए, जेई मेन वालों के लिए स्पेशली। आपका टारगेट सिर्फ जेई मेन है, कोई दिक्कत नहीं है, जेई मेन प्लस एडवांस है या ओलंपियाड या के वी पी वाई, बच्चों हर एक चीज़ के लिए कंटेंट अवेलेबल है। तो ये सारे बैचेस आपके अपकमिंग डेज में, वीक्स में हो रहे हैं, मेक श्योर करें आप लोग इसको जयंत कोड से एनरोल करें। साथ साथ आपको एक स्कॉलरशिप टेस्ट होता है बच्चों, Unacademy Combat, India's biggest weekly scholarship test है ये, जो कि आपको हर संडे 11 से 12 के बीच में देना पड़ता है, लाइव ही दे सकते हैं। स्कॉलरशिप जीतने पे आपको पता ही है कि आपकी फीस में आपको फ़ायदा हो जाएगा। तो आपको रैंक 150 तक में बहुत सारी स्कॉलरशिप अवेलेबल है। Use the code again Jayant for enrolling. Enrolment free है, बट वही बात है कि कोड को आप यूज़ करेंगे तो फ्री में एनरोल हो जाएगा। डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक होगी आपको, नहीं आप इसको स्कैन कर सकते हैं जैसे भी आप कंफर्टेबल हैं। All right, so thank you so much for being a part of this session. Anything you want please leave it out in the comment. Lectures को लाइक और शेयर ज़रूर करें, जब भी शेयर करें hashtag jee live daily use कर लें, ये अपनी रेवोल्यूशन का हैशटैग है। That is how in fact we stay connected with our students. जब भी आप सोशल मीडिया पे हैशटैग jee live daily से शेयर करते हैं, we understand, we get to know. और अपने इस रेवोल्यूशन में कि पढ़ाई करनी है, यूट्यूब पे करनी है और धमाकेदार अंदाज में करनी है, अलग लेवल पे करनी है। जैसे मैंने बताया कि अपने स्टूडेंट्स कैसे सिर्फ यूट्यूब देख के, सिर्फ और सिर्फ स्पेशल क्लास देख के भी 99.9 प्लस परसेंटाइल ला रहे हैं बच्चों। वाई नॉट? आप लोगों की मेहनत, आप लोगों का जुनून इतना होना चाहिए कि यस आप लोग भी हमारे साथ इतनी मेहनत कर पाएँ। डेली रेगुलरली लाइव आने के लिए मेक श्योर आप सब्सक्राइब्ड हैं और बेल आइकन भी दबाया हुआ है। बेल आइकन आपको रिमाइंड करेगा, ये आपकी लाइफ का सबसे इंपॉर्टेंट बेल आइकन है, क्योंकि ये आपको अपने, अपने गोल की तरफ डेली थोड़ा-थोड़ा लेके जाएगा रिमाइंड करवा के। ओके यस बच्चों, anything else you can put it in the comment. And वही बात है कि आपका जो भी जुनून है, आपका जो भी एम है, जो भी एग्ज़ाम है, उसके लिए जो आपके हज़ारों सुकून आपको छोड़ने पड़े, उसे ज़रूर कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं ताकि फ्यूचर में अपना एक ड्रीम कॉलेज और एक ड्रीम रैंक आ सके। All right, with those positive vibes leave it out for you to answer those homework questions, answer in the comment. साथ साथ लेक्चर 2 में बच्चों हम लोग इसी wavefront के कंसेप्ट को यूज़ करके हाइगन्स प्रिंसिपल को समझेंगे और हाइगन्स प्रिंसिपल समझने के बाद हमें बाकी सारी चीज़ें डिफ्रैक्शन वगैरह भी समझ में आ जाती है, तो वो हम आगे के लेक्चर्स में कंटिन्यू करेंगे। See you then, take care, keep practicing and जय हिंद।